Your Invisible Power by Genevieve Behrend. चलिए इस audiobook को शुरू करते हैं। भूमिका। ये पृष्ठ एक उद्देश्य और आशा के साथ लिखे गए हैं कि उनके सुझाव आपको अपने इच्छाओं की प्राप्ति का रास्ता खोलने की कुंजी प्रदान कर सकें और यह समझाने के लिए कि भय को आपके प्रयास से पूरी तरह से बाहर किया जाना चाहिए ताकि आप अपनी इच्छाओं को प्राप्त कर सकें। यह बेशक यह मानता है कि आपकी संपत्ति की इच्छा आपकी अधिक स्वतंत्रता की आकांक्षा पर आधारित है। उदाहरण के लिए, आपको लगता है कि अधिक धन, भूमि या मित्रों का स्वामित्व आपको अधिक खुश करेगा और इन चीजों की प्राप्ति की आपकी इच्छा इस विश्वास से उत्पन्न होती है कि उनका स्वामित्व आपको स्वतंत्रता और खुशी लाएगा। आपकी संपत्ति प्राप्त करने के प्रयास में आप पाएंगे कि आपको सबसे अधिक और अंततः आवश्यकता है होना हमेशा, अस्थायी रूप से नहीं, आपका सबसे अच्छा आत्म होना, वह आत्म जो समझता है कि जिन लोगों को आप प्यार करते हैं उनकी गलतियां केवल गलतफहमियां हैं। आपकी यह भावना कि अधिक संपत्ति, चाहे वे किसी भी प्रकार की हों, स्वयं आपको संतोष या खुशी प्रदान करेंगी, एक गलतफहमी है। कोई भी व्यक्ति, स्थान या वस्तु आपको खुशी नहीं दे सकता। वे आपको खुशी और संतोष का कारण दे सकते हैं, लेकिन जीने का आनंद अंदर से आता है। इसलिए यहाँ सिफारिश की जाती है कि आप उन चीज़ों को प्राप्त करने का प्रयास करें जो आपको खुशी प्रदान करें, बशर्ते कि आपकी इच्छाएं जीने के आनंद के साथ संगत हों। इस पुस्तक में यह भी सुझाया गया है कि जो लोग visualization के नियम को समझने और इस ज्ञान को किसी भी स्तर पर व्यावहारिक रूप से लागू करने के लिए लगातार प्रयास करते हैं, उनके लिए संभावनाएं क्या हो सकती हैं। यहाँ प्रयुक्त प्रयास का तात्पर्य तनाव का विचार नहीं है। सभी अध्ययन और ध्यान बिना तनाव या तनाव के होना चाहिए। मेरा प्रयास यह दिखाना रहा है कि रचनात्मक क्रिया या मानसिक चित्र के प्रारंभ से शुरू करके निश्चित संबंधित परिणाम अवश्य ही अनुसरण करेंगे। हालांकि ब्रह्मांड के नियमों को बदला नहीं जा सकता, उन्हें विशिष्ट परिस्थितियों में काम करने के लिए बनाया जा सकता है, जिससे व्यक्तिगत उन्नति के लिए परिणाम उत्पन्न होते हैं जो प्रकृति द्वारा प्रदान किए गए स्वाभाविक कार्यों के तहत प्राप्त नहीं किए जा सकते। हालांकि visualization के माध्यम से आपके सामने रखे गए सुझाव आपकी पिछली अनुभव से आपको कितना भी आगे ले जाए, वे कहीं भी कारण और प्रभाव के नियम की निरंतरता को नहीं तोड़ते। यदि यहाँ दिए गए सुझावों के माध्यम से कोई यह समझ जाए कि उनका मन एक केंद्र है जिसके माध्यम से सारी शक्ति जो है क्रियान्वित हो रही है, केवल एकमात्र तरीके से दिशा देने की प्रतीक्षा कर रही है जिससे यह विशिष्ट क्रिया, और इसका अर्थ है ठोस या भौतिक रूप में प्रतिक्रिया ले सकती है, तो इस पुस्तक को समर्पित मिशन पूरा हो गया है।
याद रखने की कोशिश करें कि जो चित्र आप सोचते, महसूस करते और देखते हैं वह यूनिवर्सल माइंड में परिलक्षित होता है और पारस्परिक क्रिया के प्राकृतिक नियम द्वारा आपको आत्मिक या भौतिक रूप में लौटाना चाहिए। व्यक्तिगत और यूनिवर्सल माइंड के बीच पारस्परिक क्रिया के इस नियम के ज्ञान से आपको वह सब कुछ मुफ्त में प्राप्त करने की पहुंच मिलती है जो आप प्राप्त करना या बनना चाहते हैं। यह दृढ़ता से ध्यान में रखना चाहिए कि यह सब केवल उस व्यक्ति के लिए सत्य हो सकता है जो यह मानता है कि वे only originating universal spirit on of life ईश्वर से अपनी शक्ति प्राप्त करते हैं और इसे केवल तब तक रचनात्मक रूप से उपयोग कर सकते हैं जब तक यह उसी आत्मा की प्रकृति के साथ तालमेल में उपयोग और बनाए रखा जाता है जिसने इसे उत्पन्न किया है। इसे सुनिश्चित करने के लिए व्यक्ति के विचार में उनके यूनिवर्सल ओरिजिनेटिंग स्पिरिट के साथ उनके संबंध के बारे में कोई विपर्यय नहीं होना चाहिए जो कि एक पुत्र या पुत्री का है, जिसके माध्यम से माता-पिता का मन कार्य और प्रतिक्रिया करता है। इस प्रकार की शर्त के तहत आप जो भी सोचते और महसूस करते हैं, क्रिएटिव स्पिरिट ऑफ लाइफ उसे एक संबंधित प्रतिक्रिया में निष्ठापूर्वक पूर्ण उत्पन्न करने के लिए बाध्य है। यही कारण है कि अपने और अपने मामलों को वैसा ही चित्रित करना जैसे आप उन्हें चाहते हैं, उन्हें मौजूदा तथ्यों के रूप में, हालांकि भौतिक आंख से अदृश्य देखना और अपने चित्र में जीना, इसे ईमानदारी से करने का प्रयास, हमेशा यह मानते हुए कि आपका अपना मन ओरिजिनेटिंग स्पिरिट का प्रक्षेपण है, आपको साबित करेगा कि आपके सभी तरीकों में सबसे अच्छा आपका है। अध्याय एक, दृश्याकृति का क्रम। दृश्याकृति की क्षमता का अभ्यास आपके मन को व्यवस्थित रखता है और उन चीज़ों को आपकी ओर आकर्षित करता है जिनकी आपको जीवन को अधिक आनंददायक बनाने के लिए आवश्यकता होती है। यदि आप अपने इच्छाओं को जानबूझकर चित्रित करने और उन्हें सावधानीपूर्वक जांचने के अभ्यास में खुद को प्रशिक्षित करते हैं, तो आप जल्द ही पाएंगे कि आपके विचार और इच्छाएं पहले से अधिक व्यवस्थित रूप से आती हैं और आगे बढ़ती हैं। एक व्यवस्थित मानसिकता की स्थिति में पहुंचने पर आप अब लगातार मानसिक जल्दी में नहीं होते। जल्दीबाजी डर है और इसलिए विनाशकारी है। दूसरे शब्दों में, जब आपका समझ आपके दिल की इच्छा को चित्रित करने और इसे अपनी इच्छा शक्ति के साथ धारण करने की शक्ति को पकड़ता है, तो यह आकर्षण के नियम के सामंजस्यपूर्ण स्पंदनों द्वारा उस चित्र की पूर्ति के लिए आवश्यक सभी चीजों को आपकी ओर आकर्षित करता है।
आप महसूस करते हैं कि चूंकि व्यवस्था स्वर्ग का पहला नियम है और दृश्याकृति चीजों को उनके प्राकृतिक तत्व में रखती है, तो दृश्याकृति एक स्वर्गीय चीज होनी चाहिए। हर कोई दृश्याकृति करता है, चाहे वे इसे जानते हों या नहीं। दृश्याकृति सफलता का महान रहस्य है। इस महान शक्ति का सचेतन उपयोग आपको बहुत अधिक संसाधनों को आकर्षित करता है, आपकी बुद्धि को तीव्र करता है और आपको उन लाभों का उपयोग करने में सक्षम बनाता है जिन्हें आप पहले पहचानने में विफल रहते थे। हम अब हवा में उड़ते हैं क्योंकि किसी ने प्रकृति के नियमों को बदलने में सक्षम नहीं किया है, बल्कि इसलिए कि विमान के आविष्कारक ने प्रकृति के नियमों को लागू करना सीखा और उनका व्यवस्थित रूप से उपयोग करके इच्छित परिणाम उत्पन्न किया। जहां तक प्राकृतिक बलों का संबंध है, शुरुआत से कुछ भी नहीं बदला है। साल एक में कोई हवाई जहाज नहीं थे, क्योंकि उस पीढ़ी के लोग इसे एक व्यावहारिक कामकाजी संभावना के रूप में नहीं समझ सकते थे। यह अभी तक नहीं किया गया है, तर्क था, और यह नहीं किया जा सकता। फिर भी व्यावहारिक उड़ान मशीनों के लिए नियम और सामग्री तब भी अस्तित्व में थे जैसे अब हैं। ट्रोवार्ड हमें बताते हैं कि विमान और वायरलेस टेलीग्राफी से उन्होंने जो महान सबक सीखा वह है सिद्धांत का पूर्ववृत्त पर विजय और सभी पिछले अनुभव की संचित गवाही के बावजूद एक विचार को उसके तार्किक निष्कर्ष तक काम करना। ऐसे उदाहरण के सामने क्या आप महसूस नहीं कर सकते कि अभी भी बड़े रहस्य प्रकट हो सकते हैं और आपके भीतर वह कुंजी है जिसके द्वारा आप अपने दिल की इच्छा रखने वाले गुप्त कक्ष को खोल सकते हैं? इस कुंजी का उपयोग करने और अपने जीवन को ठीक वैसा बनाने के लिए जो आप इसे बनाना चाहते हैं, आवश्यक है कि प्रत्येक बाहरी और दृश्य स्थिति के पीछे खड़े अनदेखे कारणों की सावधानीपूर्वक जांच करें। फिर इन अनदेखे कारणों को अपनी धारणा के साथ सामंजस्य में लाएं और आप पाएंगे कि आप उन संभावनाओं की व्यावहारिक कार्यशील वास्तविकताएं बना सकते हैं जो वर्तमान में केवल अद्भुत सपनों की तरह प्रतीत होती हैं। हम सभी जानते हैं कि गुब्बारा हवाई जहाज का पूर्वज था। सत्रह में हेनरी कैवेंडिश, एक अंग्रेज नोबलमैन, ने साबित किया कि हाइड्रोजन गैस वातावरण की हवा से सात गुना हल्की थी। उस खोज से गुब्बारा अस्तित्व में आया और साधारण गुब्बारे से एक सिगार के आकार का एयरशिप, जिसे डिरिजिबल कहा जाता है, विकसित हुआ। एरोनॉटिक्स के अध्ययन और पक्षियों और प्रोजेक्टाइल्स की वायु गतिशीलता के नियमों ने यह विश्वास दिलाया कि एक ऐसा यंत्र विकसित किया जा सकता है जिसके द्वारा वायु से भारी मशीनों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक यात्रा करने और वायुमंडल में गति बनाए रखने के लिए बनाया जा सकेगा, जो प्रोपल्सिव बल के द्वारा गुरुत्वाकर्षण के सामान्य नियम को पार कर जाएगा।
वॉशिंगटन के प्रोफेसर लैंगली, जिन्होंने बाद में दूसरों द्वारा सिद्धांत का विकास किया, जब उन्होंने एक मॉडल विमान को उड़ाया और उसे पोटोमैक के गंदे पानी में अपनी नाक गाड़ दी तो उनका बहुत मजाक उड़ाया गया। लेकिन राइट बंधु, जिन्होंने 19वीं शताब्दी के अंत में प्रयोग किए, ने महसूस किया कि गैस बैग के बिना मशीन में हवा में यात्रा करना संभव था। उन्होंने खुद को इस परिवहन के तरीके का आनंद लेते हुए देखा। कहा जाता है कि जब उनके विविध प्रयोग उनकी उम्मीद के अनुसार नहीं होते थे तो उनमें से एक भाई दूसरे से कहता था, यह ठीक है भाई, मैं खुद को उस मशीन में सवार होते देख सकता हूँ और यह आसानी से और स्थिरता से चलती है। उन राइट बंधुओं को पता था कि वे क्या चाहते हैं और उन्होंने अपने चित्रों को लगातार अपने सामने रखा। दृश्याकृति में या एक मानसिक चित्र बनाने में आप प्रकृति के नियमों को बदलने का प्रयास नहीं कर रहे हैं, आप उन्हें पूरा कर रहे हैं। दृश्याकृति का आपका उद्देश्य चीजों को मानसिक और भौतिक दोनों रूप से नियमित क्रम में लाना है। जब आप महसूस करते हैं कि रचनात्मक शक्ति का यह तरीका आपके इच्छाओं को एक के बाद एक व्यावहारिक भौतिक उपलब्धि में लाता है, तो आपके शब्द चित्र के बहुत हृदय में केंद्रीय शक्ति स्टेशन रखने वाले रहस्यमय लेकिन अचूक आकर्षण के नियम में आपका विश्वास सर्वोच्च हो जाता है। कुछ भी इसे हिला नहीं सकता। आपको कभी यह महसूस नहीं होता कि किसी और से कुछ लेने की आवश्यकता है। आपने सीखा है कि मांगने और खोजने का मतलब प्राप्त करना और पाना है। आप जानते हैं कि आपको केवल ब्रह्मांड के प्लास्टिक पदार्थ को बहना शुरू करना है, जो आपके चित्र इच्छा के विचार सांचे में प्रदान करता है। अध्याय दो, अपनी इच्छाओं की चीजों को अपनी ओर कैसे आकर्षित करें। आपके भीतर वह शक्ति है जो आपको एक विचार चित्र बनाने की अनुमति देती है, जो कि सब कुछ का प्रारंभिक बिंदु है। अपने मूल रूप में यह अविभाजित, आकारहीन जीवन पदार्थ है। आपका विचार चित्र, यूं कहें, उस सांचे को बनाता है जिसमें यह आकारहीन पदार्थ आकार लेता है। चीजों और स्थितियों को जैसे आप उन्हें देखना चाहते हैं, मानसिक रूप से देखना या दृश्याकृति करना आपकी विशेष शक्ति है, जिसे एक जादू लालटेन की लेंस द्वारा उदाहरण दिया जा सकता है। जादू लालटेन इस इमेजिंग क्षमता का एक बेहतरीन प्रतीक है। यह पहल और चयन के स्तर पर रचनात्मक आत्मा के काम को एक असाधारण स्पष्ट तरीके से दिखाता है या इसके केंद्रित विशेष रूप में। यह चित्र स्लाइड आपके अपने मानसिक चित्र को दर्शाता है, आपके मन के लालटेन में अदृश्य, जब तक कि आप अपनी इच्छा शक्ति की रोशनी नहीं जलाते।
इसका मतलब है, आप अपने इच्छा को पूरी विश्वास के साथ रोशन करते हैं कि आपके भीतर का रचनात्मक आत्मा कार्य कर रहा है। आत्मा पर इच्छा शक्ति की स्थिर प्रवाह से आपका इच्छित चित्र भौतिक दुनिया की स्क्रीन पर प्रक्षिप्त होता है, जो आपके मन में चित्रित स्लाइड की एक सटीक पुनरुत्पत्ति है। विचार और भावना को आपके चित्र के विपरीत रोकने के लिए पर्याप्त स्थिर इच्छा शक्ति के बिना दृश्याकृति उतनी ही बेकार है, जितनी कि बिना रोशनी का जादू लालटेन। दूसरी ओर, यदि आपकी इच्छा शक्ति पर्याप्त रूप से विकसित है, ताकि आपके चित्र को विचार और भावना में धारण कर सके, बिना किसी यदि के केवल यह महसूस करते हुए कि आपका विचार महान आकर्षण शक्ति है तो आपका मानसिक चित्र आपके भौतिक दुनिया की स्क्रीन पर जितना निश्चित है, जितना कि किसी भी चित्रित स्लाइड को अब तक बनाई गई सबसे अच्छी जादू लालटेन में रखा गया है। एक चित्र को मैजिक लैंटर्न में प्रोजेक्ट करने की कोशिश करें, जिसमें रोशनी एक तरफ से दूसरी तरफ लगातार बदलती रहती है और आपको एक अनिश्चित इच्छा का प्रभाव मिलेगा। यह उतना ही आवश्यक है कि आप हमेशा अपने चित्र के पीछे एक मजबूत स्थिर इच्छा के साथ खड़े रहें, जितना कि एक चित्र स्लाइड के पीछे एक मजबूत स्थिर रोशनी का होना आवश्यक है। जिस आनंदमयी विश्वास के साथ आप अपना चित्र बनाते हैं, वह विश्वास का बहुत शक्तिशाली चुंबक है और इसे कुछ भी मिटा नहीं सकता। आप पहले से अधिक खुश हैं क्योंकि आपने यह जान लिया है कि आपका आपूर्ति स्रोत कहाँ है और आप इसके आपके द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों के प्रति निरंतर प्रतिक्रिया पर भरोसा करते हैं। जब सब कुछ कहा और किया जाता है तो खुशी वह एकमात्र चीज है जिसे हर इंसान चाहता है और visualization का अध्ययन आपको जीवन से पहले की तुलना में अधिक आनंद लेने में सक्षम बनाता है। बढ़ती संभावनाएं आपके सामने अधिक से अधिक खुलती जाती हैं। एक व्यवसायी ने मुझसे कहा कि visualization का अभ्यास करने और हर दिन कुछ मिनट अपने काम के बारे में बड़े, व्यापक तरीके से सोचने की आदत बनाने के बाद उसका व्यवसाय छह महीनों में दोगुना हो गया है। उसकी विधि यह थी कि वह हर सुबह नाश्ते से पहले एक कमरे में जाता और अपने व्यवसाय का मानसिक मूल्यांकन करता जैसा उसने उसे पिछली शाम को छोड़ा था और फिर उसे बढ़ाता। उसने कहा कि वह इस तरह से विस्तार और विस्तार करता गया जब तक कि उसके मामले असाधारण रूप से सफल स्थिति में नहीं आ गए। वह खुद को अपने कार्यालय में देखता, हर वह काम करता जो वह चाहता था। उसका पेशा उसे हर दिन कई अजनबियों से मिलने की आवश्यकता थी। अपनी मानसिक तस्वीर में उसने खुद को इन लोगों से मिलते हुए, उनकी जरूरतों को समझते हुए और उन्हें जिस तरह से वे चाहते थे उसी तरह से पूरा करते हुए देखा।
इस आदत ने, उन्होंने कहा, उनकी इच्छा शक्ति को एक अविश्वसनीय तरीके से मजबूत और स्थिर कर दिया था। इसके अलावा, इस तरह से चीजों को मानसिक रूप से देखकर जैसा वह चाहता था, उसने आत्मविश्वास का एहसास प्राप्त कर लिया था कि एक निश्चित रचनात्मक शक्ति उसके लिए और उसके माध्यम से खुद को व्यक्त कर रही थी, उसके छोटे से संसार को बेहतर बनाने के उद्देश्य से। जब आप पहली बार गंभीरता से विजुअलाइज करना शुरू करते हैं तो आप महसूस कर सकते हैं, जैसा कि कई अन्य लोग करते हैं, कि कोई और भी वही तस्वीर बना रहा है जो आप बना रहे हैं, और यह स्वाभाविक रूप से आपके उद्देश्य के अनुकूल नहीं होगा। इस बारे में किसी भी अनावश्यक चिंता में न पड़ें। बस यह समझने की कोशिश करें कि आपकी तस्वीर विशेष रूप से लागू की गई सार्वभौमिक रचनात्मक शक्ति का एक व्यवस्थित अभ्यास है। तब आप सुनिश्चित हो सकते हैं कि कोई भी आपके खिलाफ काम नहीं कर सकता। सार्वभौमिक सामंजस्य का कानून इसे रोकता है। यह ध्यान में रखने का प्रयास करें कि आपकी मानसिक तस्वीर सार्वभौमिक मन अपने निहित पहल और चयन की शक्तियों का विशेष रूप से अभ्यास कर रही है। भगवान या सार्वभौमिक मन ने मनुष्य को अपने माध्यम से खुद को भिन्न करने के विशेष उद्देश्य के लिए बनाया। हर वह चीज जो है, इसी तरह से इस स्वसमान आत्मविभेदीकरण के कानून के द्वारा अस्तित्व में आई और इसी उद्देश्य के लिए। पहले विचार, मानसिक चित्र या उस वस्तु का प्रोटोटाइप जो अपनी प्रारंभिक अवस्था या प्लास्टिक रूप में वही वस्तु है। ब्रह्मांड के महान वास्तुकार ने खुद को अपने ध्रुवीय विपरीत पदार्थ के माध्यम से प्रकट होते हुए देखा और विचार ने विस्तार किया और खुद को प्रक्षिप्त किया जब तक कि हमारे पास एक दुनिया नहीं थी, कई दुनिया। कई लोग पूछते हैं, लेकिन हमारे पास एक भौतिक दुनिया होनी ही क्यों चाहिए? इसका उत्तर है, क्योंकि यह उत्पत्ति पदार्थ की प्रकृति है कि यह गतिविधि की बजाय निर्देशता के तहत ठोस हो जाए, जैसे मोम ठंडा होने पर कठोर हो जाता है या प्लास्टर ऑफ पेरिस हवा के संपर्क में आने पर ठोस और मजबूत हो जाता है। आपका चित्र इसी दैवीय पदार्थ में अपने तरल अवस्था में आकार लेता है, आपके दैवीय क्रियाशीलता के व्यक्तिकृत केंद्र आपके मन के माध्यम से, और इस आध्यात्मिक पदार्थ के इस संयोजन को भौतिक रूप में बदलने से कोई शक्ति रोक नहीं सकती। आत्मा की प्रकृति अपने काम को पूरा करना है और एक विचार तब तक पूरा नहीं होता जब तक कि उसने अपने लिए एक वाहन नहीं बना लिया हो। आपकी तस्वीर को ठोस रूप में आने से केवल वही शक्ति रोक सकती है जिसने इसे जन्म दिया, आप स्वयं। मान लीजिए आप एक अधिक सुव्यवस्थित कक्ष चाहते हैं। आप अपने कक्ष को देखते हैं और व्यवस्था का विचार बक्सों, अलमारियों, हुक आदि का सुझाव देता है। बक्सा, अलमारी, हुक, ये सभी व्यवस्था के ठोस विचार हैं।
वाहन जिसके माध्यम से व्यवस्था और सामंजस्य खुद को सुझाव देते हैं। अध्याय तीन, मानसिक और भौतिक रूप के बीच संबंध। कुछ लोग महसूस करते हैं कि चीजों के लिए विजुअलाइज करना उचित नहीं है। यह बहुत भौतिक है, वे कहते हैं। लेकिन आत्मा की आत्म पहचान के लिए भौतिक रूप आवश्यक है व्यक्तिगत दृष्टिकोण से, और यह रचनात्मक प्रक्रिया को आगे बढ़ाने का साधन है। इसलिए पदार्थ एक भ्रम नहीं है और कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए जैसा कि कुछ आध्यात्मिक शिक्षक ने सिखाया है। पदार्थ आत्मा की आत्मविभेदीकरण के लिए आवश्यक चैनल है। हालांकि मेरा इरादा आपको visualization के रहस्य को हटाने और इसे एक तार्किक नींव पर रखने के लिए लंबी और थकाऊ वैज्ञानिक तर्क में ले जाने का नहीं है। स्वाभाविक रूप से प्रत्येक व्यक्ति इसे अपने तरीके से करेगा। मेरी केवल इच्छा है कि मैं आपको सबसे सरल तरीका बताऊं जो मैं जानता हूं, जो वह मार्ग है जिस पर ट्रोवार्ड मुझे मार्गदर्शन करता है। मुझे पूरा यकीन है कि आप मेरी तरह निष्कर्ष निकालेंगे कि visualization के संबंध में केवल रहस्य जीवन का रूप लेना है, जो अपरिवर्तनीय और आसानी से समझने योग्य कानूनों द्वारा नियंत्रित है। हम सभी में जितनी शक्ति और संभावनाएं हैं उससे अधिक हैं, और visualization इनमें से सबसे बड़ी शक्तियों में से एक है। यह अन्य संभावनाओं को हमारी अवलोकन में लाता है। जब हम एक क्षण के लिए सोचते हैं तो हमें एहसास होता है कि एक ब्रह्मांड के अस्तित्व के लिए ये एक ब्रह्मांडीय मन का परिणाम होना चाहिए, जो सभी व्यक्तिगत मन को क्रिया की कुछ सामान्य एकताओं से बांधता है। इस प्रकार सभी चीजों को वास्तविकता के रूप में उत्पन्न करता है और किसी भी चीज को भ्रम के रूप में उत्पन्न नहीं करता है। यदि आप ट्रोवार्ड के इस विचार को पूर्वाग्रह के बिना ध्यान में रखेंगे तो आप निश्चित रूप से महसूस करेंगे कि ठोस भौतिक रूप रचनात्मक प्रक्रिया के लिए एक परम आवश्यकता है। यह भी कि पदार्थ एक भ्रम नहीं है, बल्कि वह आवश्यक चैनल है जिसके माध्यम से जीवन अपने आप को विभेदित करता है। यदि आप पदार्थ को उसकी सही क्रम में आत्मा के ध्रुवीय विपरीत के रूप में मानते हैं तो आप उनके बीच कोई विरोधाभास नहीं पाएंगे। इसके विपरीत वे एक साथ एक समरूप संपूर्ण का निर्माण करते हैं। और जब आप इसे समझते हैं तो आप अपनी visualization की प्रैक्टिस में महसूस करेंगे कि आप कारण से प्रभाव, शुरुआत से अंत तक काम कर रहे हैं। वास्तव में आपकी मानसिक तस्वीर प्रारंभिक आत्मा का विशिष्ट कार्य है। कोई व्यक्ति वैज्ञानिक आधार पर घंटों बात कर सकता है, जैसा कि ट्रोवार्ड कहते हैं। सौर प्रणालियों के निर्माण के लिए कच्चा माल सभी स्थानों में व्यापक रूप से वितरित होता है। फिर भी जांच से पता चलता है कि जबकि आकाश लाखों सूर्यों से भरे हुए हैं, कुछ स्थान ऐसे हैं जो किसी भी ब्रह्मांडीय गतिविधि का कोई संकेत नहीं दिखाते।
ये सत्य होते हुए कुछ न कुछ ऐसा होना चाहिए जिसने कुछ स्थानों में ब्रह्मांडीय गतिविधि शुरू की, जबकि अन्य स्थानों को पारित कर दिया जहां कच्चा माल समान रूप से उपलब्ध था। पहले विचार में कोई व्यक्ति ब्रह्मांडीय ऊर्जा के विकास को एथेरिक कणों को स्वयं से जोड़ सकता है। हालांकि जांच पर हम पाते हैं कि यह स्थान के माध्यम में गणितीय रूप से असंभव है, क्योंकि सभी कण संतुलन में हैं, इसलिए किसी भी कण में स्वयं में गति उत्पन्न करने की अधिक शक्ति नहीं है। इस प्रकार हम पाते हैं कि प्रारंभिक आंदोलन हालांकि प्राथमिक पदार्थ के कणों में और उनके माध्यम से काम कर रहा है, वह कण स्वयं नहीं है। यह वही है जिसे हम आत्मा के रूप में बोलते समय संकेत करते हैं। वही शक्ति जिसने सार्वभौमिक पदार्थ को अस्तित्व में लाया, आपकी व्यक्तिगत सोच या मानसिक तस्वीर को भौतिक रूप में लाएगी। शक्ति में कोई प्रकार का अंतर नहीं है, अंतर केवल पैमाने का है। शक्ति और पदार्थ स्वयं समान है। केवल आपकी मानसिक तस्वीर को कार्यान्वित करते समय इसने अपनी रचनात्मक ऊर्जा को सार्वभौमिक से विशेष के पैमाने पर स्थानांतरित किया है और यह आपके मन के विशेष केंद्र से उसी असफल तरीके से काम कर रहा है। अध्याय चार। आपकी मानसिक तस्वीर का संचालन एक बड़े टेलीफोन सिस्टम के संचालन का एक उपमा के रूप में उपयोग किया जा सकता है। मुख्य या प्रधान केंद्रीय अपने आप को कई शाखा केंद्रियों में विभाजित करता है। हर शाखा अपने स्रोत से सीधे जुड़ी होती है और हर व्यक्तिगत शाखा अपनी अस्तित्व के स्रोत को पहचानती है। सभी चीजों की रिपोर्ट अपने केंद्रीय प्रधान को देती है। इसलिए जब किसी भी प्रकार की सहायता की आवश्यकता होती है, नई आपूर्ति, कठिन मरम्मत या कुछ और, जरूरतमंद शाखा तुरंत अपने केंद्रीय प्रधान के पास जाती है। यह अपनी कठिनाइयों या अपनी सफलताओं को टेलीग्राफ सिस्टम के मुख्य केंद्रीय के पास संदर्भित करने के बारे में नहीं सोचेगी, हालांकि वे एक ही संगठन से संबंधित हैं। ये विभिन्न शाखा केंद्रीय जानते हैं कि किसी भी कठिनाई का एकमात्र समाधान उसी केंद्रीय से आना चाहिए जिससे वे प्रक्षिप्त हुए थे। यदि हम सार्वभौमिक मन की व्यक्तिगत शाखाओं के रूप में अपनी कठिनाइयों को उसी आत्मविश्वासपूर्ण तरीके से उस स्रोत को संदर्भित करें जिससे हम प्रक्षिप्त हुए थे और उस द्वारा प्रदान किए गए समाधानों का उपयोग करें, तो हमें यह समझ में आएगा कि यीशु का क्या मतलब था जब उन्होंने कहा, मांगो और तुम्हें मिलेगा, हमारी हर आवश्यकता पूरी हो जाएगी। निश्चित रूप से पिता को बच्चे को आपूर्ति करनी चाहिए। पेड़ का तना अपनी शाखाओं को प्रदान करने में असफल नहीं हो सकता। हर सजीव या निर्जीव चीज को एक शक्ति द्वारा अस्तित्व में या प्रकटता में बुलाया जाता है जो स्वयं प्रकट नहीं होती।
वह शक्ति जो मानसिक तस्वीर को बनाती है, आपकी चित्रित इच्छा की प्रारंभिक आत्मा पदार्थ प्रकट नहीं होती। यह अपने स्वयं का पदार्थ प्रक्षिप्त करती है, जो स्वयं का ठोस प्रतिरूप होता है, जबकि यह भौतिक आंख से अदृश्य रहती है। केवल वे ही visualization के मूल्य की सराहना कर पाएंगे जो पौलुस के अर्थ को समझने में सक्षम हैं, जब उन्होंने कहा, दुनिया परमेश्वर के शब्द द्वारा बनाई गई थी। जो चीजें देखी जाती हैं वे उन चीजों से नहीं बनी हैं जो दिखाई देती हैं। आपकी चित्रित इच्छा के भौतिक प्रमाण में आने के विचार में कुछ भी असामान्य या रहस्यमय नहीं है। यह एक सार्वभौमिक प्राकृतिक कानून का काम है। दुनिया को सार्वभौमिक मन के आत्मचिंतन द्वारा प्रक्षिप्त किया गया था और यही क्रिया इसके व्यक्तिकृत शाखा में हो रही है, जो मनुष्य का मन है। दुनिया में हर चीज की शुरुआत मन में होती है और यह ठीक उसी प्रकार अस्तित्व में आती है जिस तरह आपके सिर पर टोपी से लेकर आपके पैरों के जूते तक। सभी प्रक्षिप्त विचार हैं, ठोस किए गए। आपकी व्यक्तिगत उन्नति विकास में इस बात पर निर्भर करती है कि आप visualization की शक्ति का सही उपयोग कैसे करते हैं, और इसका उपयोग इस बात पर निर्भर करता है कि क्या आप यह मानते हैं कि आप स्वयं वह विशिष्ट केंद्र हैं जिसके माध्यम से और जिसमें प्रारंभिक आत्मा नई संभावनाओं के लिए नए अभिव्यक्तियों को ढूंढ रही है जो पहले से ही इसके भीतर मौजूद हैं। यह विकास है। यह मौजूदा लेकिन बाह्य रूप से अदृश्य चीजों का लगातार खुलना। आपकी मानसिक तस्वीर वह आकर्षण शक्ति है जो प्रारंभिक पदार्थ को विशिष्ट रूप में विकसित और संयोजित करती है। आपकी तस्वीर वह संयोजित और विकसित करने वाला ऊर्जा केंद्र है, ऐसा कहें, जिसके माध्यम से प्रारंभिक रचनात्मक आत्मा स्वयं को प्रकट करती है। इसकी रचनात्मक क्रिया असीमित है, बिना शुरुआत और बिना अंत के, और हमेशा प्रगतिशील और व्यवस्थित होती है। यह चरण दर चरण आगे बढ़ती है। हर चरण इसके बाद आने वाले चरण के लिए आवश्यक तैयारी होती है। अब देखते हैं कि क्या हम उन विभिन्न चरणों का एक विचार प्राप्त कर सकते हैं जिनके द्वारा दुनिया की चीजें अस्तित्व में आई हैं। ट्रोवार्ड कहते हैं, यदि हम उस कार्यशील सिद्धांत तक पहुंच सकते हैं जो इन परिणामों का उत्पादन कर रहा है, तो हम इसे बहुत जल्दी और आसानी से व्यक्तिगत रूप से लागू कर सकते हैं। पहले हमें पता चलता है कि आत्मा या प्रारंभिक जीवन का विचार अपने बारे में इसकी अपनी सत्ता की सरल जागरूकता है, और इससे एक प्राथमिक ईथर, एक सार्वभौमिक पदार्थ उत्पन्न हुआ जिससे दुनिया में हर चीज को उगना चाहिए। ट्रोवार्ड हमें यह भी बताते हैं कि हालांकि सत्ता की यह जागरूकता किसी भी आगे की संभावनाओं के लिए एक आवश्यक नींव है, यह बात करने के लिए बहुत कुछ नहीं है। यह व्यक्तिकृत आत्मा के साथ भी ऐसा ही है जो आप स्वयं हैं। इससे पहले कि आप अपनी इच्छा की मानसिक तस्वीर को व्यावहारिक मानने का विचार करें, आपको अपने अस्तित्व, अपने मैं हूँ का कुछ विचार होना चाहिए। और जैसे ही आप अपनी मैं हूँ की चेतना से जागरूक होते हैं, आप इस चेतना द्वारा सुझाई गई स्वतंत्रता का आनंद लेने की इच्छा करते हैं। आप अधिक करने और अधिक बनने की इच्छा रखते हैं। और जब आप इस इच्छा को अपने भीतर पूरा करते हैं तो स्थानीयकृत आत्मा आप में सचेत क्रियाएं शुरू करती है। जिस चीज की आप सबसे अधिक चिंता करते हैं वह है जीवन की रचनात्मक आत्मा की विशिष्ट क्रिया, सार्वभौमिक मन का विशेष रूप। आपके अंदर स्थित लोकलाइज्ड भगवान अंकुर आपकी व्यक्तिगतता, आपकी विशिष्टता है और चूंकि पूर्ण स्वतंत्रता का आनंद इस भगवान अंकुर की स्वाभाविक प्रकृति है, यह स्वाभाविक है कि यह अपने विशिष्ट केंद्र के माध्यम से स्वयं का आनंद लेने का प्रयास करे। और जैसे जैसे आप इस समझ में बढ़ते हैं कि आपका अस्तित्व, आपकी विशिष्टता भगवान का विशेष रूप से खुद को व्यक्त करना है, आप स्वाभाविक रूप से दिव्य प्रवृत्तियों का विकास करते हैं। आप जीवन और स्वतंत्रता का आनंद लेना चाहते हैं। आप अपने मामलों में साथ ही अपनी चेतना में स्वतंत्रता चाहते हैं और यह स्वाभाविक है कि आपको ऐसा चाहिए। इस प्रगतिशील इच्छा के साथ हमेशा एक हल्की विचार चित्र होती है। जैसे जैसे आपकी इच्छा और आपकी समझ तीव्र इच्छा में बदल जाती है, यह इच्छा एक स्पष्ट मानसिक चित्र बन जाती है। उदाहरण के लिए, एक युवा महिला जो संगीत की पढ़ाई कर रही है, चाहती है कि उसके पास एक पियानो हो ताकि वह घर पर अभ्यास कर सके। वह पियानो को इतना चाहती है कि वह इसे मानसिक रूप से एक कमरे में देख सकती है। वह पियानो की तस्वीर को अपने मन में रखती है और यह सोचती है कि उसे लिविंग रूम के कोने में पियानो रखने में कितना आनंद और लाभ होगा। एक दिन उसे यह पियानो उसी तरह मिलता है जैसे उसने इसे चित्रित किया था। जैसे जैसे आप यह समझने में बढ़ते हैं कि आप कौन हैं, आप कहाँ से आए हैं और आपके अस्तित्व का उद्देश्य क्या है, आप जिस उद्देश्य के लिए बने हैं उसे पूरा करने के लिए आप कैसे कार्य करेंगे, आप अधिक से अधिक एक केंद्र प्रदान करेंगे जिसके माध्यम से जीवन की रचनात्मक आत्मा स्वयं का आनंद ले सकती है और आप महसूस करेंगे कि एक ही रचनात्मक प्रक्रिया सभी स्थानों को भर रही है जो अपनी क्षमता में समान है, चाहे वह सार्वभौमिक हो या व्यक्तिगत। इसके अलावा जो कुछ भी है, चाहे वह दृश्य विमान पर हो या अदृश्य, उसकी उत्पत्ति विचार की स्थानीयकृत क्रिया या एक मानसिक चित्र में हुई है और इसमें आप भी शामिल हैं, क्योंकि आप सार्वभौमिक आत्मा के स्थानीयकृत रूप हैं और वही रचनात्मक क्रिया आपके माध्यम से हो रही है।
अब आप निस्संदेह अपने आप से पूछ रहे होंगे कि दुनिया में इतनी बीमारी और दुख क्यों है? यदि वही शक्ति और बुद्धि जो दुनिया को अस्तित्व में लाई मनुष्य के मन में क्रिया कर रही है, तो यह शक्ति आनंद, स्वास्थ्य और प्रचुरता के रूप में क्यों प्रकट नहीं होती?
यदि कोई अपनी इच्छा की मानसिक तस्वीर बनाकर इसे इच्छा के साथ बनाए रखते हुए और बिना चिंता किए बाहरी स्तर पर जो कुछ भी आवश्यक लगता है उसे पूरा कर सकता है, तो फिर बीमारी और गरीबी के अस्तित्व का कोई कारण नहीं दिखता। निस्संदेह कोई भी इन दोनों की इच्छा नहीं करता। पहला कारण यह है कि कुछ ही लोग जीवन के नियमों के कार्यशील सिद्धांत की जांच करने का कष्ट उठाएंगे। यदि वे ऐसा करते तो वे जल्द ही यह समझ जाते कि हमारे चारों ओर दिखाई देने वाली बीमारी और गरीबी की कोई आवश्यकता नहीं है। वे महसूस करते कि visualization एक सिद्धांत है और कोई भ्रांति नहीं। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस सरल, हालांकि बिल्कुल अचूक नियम का अध्ययन करना सार्थक पाया है, जो उन्हें बंधन से मुक्त करेगा। हालांकि संपूर्ण जाति इस अध्ययन के लिए आवश्यक समय देने को तैयार नहीं है। ये या तो बहुत सरल है या बहुत कठिन। वे अपनी इच्छा की एक तस्वीर एक या दो दिन के लिए visualization की थोड़ी समझ के साथ बना सकते हैं, लेकिन अधिक बार ये एक घंटे या उससे भी कम के लिए होता है। लेकिन यदि आप मानसिक रूप से खुद को उन चीजों और स्थितियों से घिरा देखना जारी रखेंगे जैसे आप उन्हें चाहते हैं, तो आप समझ जाएंगे कि रचनात्मक ऊर्जा आपके विचारों की प्रवृत्ति द्वारा संकेतित दिशा में अपने प्लास्टिक पदार्थ को भेजती है। यही कारण है कि अपने विचार को एक मानसिक चित्र के रूप में धारण करने का लाभ होता है। जितनी अधिक उत्साह और विश्वास आप अपनी तस्वीर में डाल सकते हैं, उतनी ही जल्दी यह दृश्य रूप में प्रकट होगी और आपका उत्साह इस तथ्य को गुप्त रखने से बढ़ता है। जिस क्षण आप इसे किसी जीवित आत्मा को बताते हैं, उसी क्षण आपकी शक्ति कमजोर हो जाती है। आपकी शक्ति, आपके आकर्षण का चुंबक उतना मजबूत नहीं रहता और परिणाम स्वरूप इतनी दूर तक नहीं पहुंच सकता। जितना अधिक एक रहस्य आपके मन और बाहरी स्व के बीच संरक्षित रहता है, उतनी ही अधिक जीवंतता आप अपनी आकर्षण की शक्ति को देते हैं। कोई अपनी परेशानियों को साझा करके उन्हें कमजोर करता है, उन्हें अपने मन से दूर करने के लिए। और जब एक विचार बाहर दिया जाता है तो उसकी शक्ति बिखर जाती है। इसे अपने आप से चर्चा करें और यहां तक कि इसे लिखें और तुरंत कागज को नष्ट कर दें। हालांकि इसका मतलब यह नहीं है कि आपको अपनी तस्वीर को विशेष रूप से जिस तरह से आप सोचते हैं उसे काम करने के लिए शक्ति को मजबूती से प्रयास करना चाहिए। वह तरीका आपको जल्द ही थका देगा और आपके उद्देश्य की पूर्ति में बाधा डालेगा। एक धनी रिश्तेदार को मरना जरूरी नहीं है या किसी को सड़क पर भाग्य खोना जरूरी नहीं है ताकि आप जिस दस हजार डॉलर की मानसिक तस्वीर बना रहे हैं वह साकार हो। मुझे अपने भवन के एक दरबान से यह पता चला कि मेरे कमरे से बाहर जाने वाले आगंतुकों से उन्होंने इच्छाओं की मानसिक तस्वीरें बनाने के बारे में बहुत कुछ सुना। औसत इच्छा पाँच सौ डॉलर के लिए होती थी।
उसने सोचा कि पांच डॉलर उसकी रेखा में अधिक थे और उसने इसे कल्पना करना शुरू कर दिया, बिना यह जानने के कि उसे यह कहां से या कैसे मिलेगा। मेरा तोता खिड़की से बाहर उड़ गया और मैंने आंगन में मौजूद आदमियों को उसे पकड़ने के लिए फोन किया। एक आदमी ने इसे पकड़ा और उसने उसकी उंगली पर काट लिया। दरबान, जिसने दस्ताने पहने हुए थे और उसे इसी तरह की चोट का डर नहीं था, उसे पकड़ लिया और मेरे पास ले आया। मैंने उसे इस सेवा के लिए पांच एक डॉलर के बिल दिए। इस अचानक इनाम से वह हैरान रह गया। उसने उत्साहपूर्वक मुझे बताया कि उसने केवल पांच डॉलर्स की कल्पना की थी, केवल यह सुनने के बाद कि अन्य लोग भी कल्पना करते हैं। वह अपनी मानसिक तस्वीर की अप्रत्याशित प्राप्ति से प्रसन्न था। आपको बस अपने दिल की इच्छा की ऐसी मानसिक तस्वीर बनानी है, इसे अपनी इच्छा के साथ खुशहाल बनाए रखना है, हमेशा इस बात से अवगत रहना है कि वही असीम शक्ति जिसने ब्रह्मांड को अस्तित्व में लाया, आपको अपने और आपके माध्यम से आनंद लेने के उद्देश्य से रूप में लाया। और चूंकि यह सब जीवन, प्रेम, प्रकाश, शक्ति, शांति, सौंदर्य और आनंद है और यह एकमात्र रचनात्मक शक्ति है, इसका रूप आपके विचार संकेतक द्वारा दी गई दिशा पर निर्भर करता है। आप में यह अविभाजित है, जो स्वयं वितरण के उद्देश्य से बनाए गए उपकरण के माध्यम से दी गई किसी भी दिशा को लेने की प्रतीक्षा कर रहा है। यही वह शक्ति है जो आपको अपने विचारों को एक रूप से दूसरे रूप में स्थानांतरित करने में सक्षम बनाती है। अपने मन को बदलने की शक्ति व्यक्तिकृत सार्वभौमिक शक्ति है जो फैल कर रही है, हर विचार में निहित तरल पदार्थ को दिशा दे रही है। यह दुनिया की सबसे सरल चीज है। इस अत्यधिक संवेदनशील प्लास्टिक पदार्थ को आप जो भी रूप देंगे उसे देने के लिए कोई भी इसे थोड़े से प्रयास से कर सकता है। एक बार जब आप वास्तव में विश्वास करते हैं कि आपका मन वह केंद्र है जिसके माध्यम से आपके संसार में सभी का प्लास्टिक पदार्थ अनैच्छिक रूप लेता है, तो एकमात्र कारण कि आपकी तस्वीर हमेशा भौतिक नहीं होती है, यह है कि आपने मौलिक सिद्धांत के विरोध में कुछ पेश किया है। अक्सर यह विनाशकारी तत्व आपके चित्रों को बार बार बदलने के कारण होता है। कई बदलावों के बाद आप तय करते हैं कि आपकी मूल इच्छा ही वास्तव में वही है जो आप चाहते हैं। इस निष्कर्ष पर पहुंचकर आप आश्चर्यचकित होने लगते हैं कि आपकी पहली तस्वीर होने के नाते यह अभी तक साकार क्यों नहीं हुई। प्लास्टिक पदार्थ जिससे आप मानसिक रूप से निपट रहे हैं, सबसे संवेदनशील फोटोग्राफर की फिल्म से भी अधिक संवेदनशील है। यदि एक तस्वीर लेते समय आपको अचानक याद आया कि आपने उसी प्लेट पर पहले ही एक तस्वीर ले ली है, तो आप किसी भी तस्वीर के उत्तम परिणाम की उम्मीद नहीं करेंगे। दूसरी ओर, आपने अनजाने में एक ही प्लेट पर दो तस्वीरें ले ली होंगी।
जब प्लेट विकसित हो गई है और तस्वीर भौतिक रूप में आ जाती है तो आप फोटोग्राफी के सिद्धांत की निंदा नहीं करते हैं और न ही आप यह समझने के लिए परेशान होते हैं कि आपकी तस्वीर इतनी असंतोषजनक क्यों निकली है। आपको ऐसा नहीं लगता कि संबंधित विषय की अच्छी, स्पष्ट तस्वीर प्राप्त करना आपके लिए असंभव है। आप जानते हैं कि आप ऐसा कर सकते हैं, बस शुरुआत से शुरू करके, एक नई प्लेट डालकर और अगली बार अपनी तस्वीर लेते समय अधिक सावधान रहने का निर्णय लेकर। इन पंक्तियों का पालन करते हुए आप संतोषजनक परिणाम प्राप्त करने के लिए निश्चित हैं। यदि आप अपनी मानसिक तस्वीर के साथ उसी तरह आगे बढ़ेंगे तो एक समान रूप से आत्मविश्वासी मानसिकता में अपना हिस्सा निभाते हुए परिणाम उतना ही उत्तम होगा। विजुअलाइजिंग के नियम उतने ही अचूक हैं जितने कि फोटोग्राफी को नियंत्रित करने वाले नियम। वास्तव में फोटोग्राफी विजुअलाइजिंग का परिणाम है। फिर भी आपके विजुअलाइजिंग और इच्छाओं के परिणाम इस शक्ति के दुरुपयोग के कारण अपूर्ण या विलंबित हो सकते हैं। यह सोचने के कारण कि आपकी इच्छा की पूर्ति कुछ व्यक्तियों या परिस्थितियों पर निर्भर है। मूलभूत सिद्धांत किसी भी प्रकार से किसी व्यक्ति, स्थान या वस्तु पर निर्भर नहीं है। इसका कोई अतीत नहीं है और यह भविष्य को नहीं जानता। कानून यह है कि जीवन का मूलभूत रचनात्मक सिद्धांत सार्वभौमिक यहाँ और अनंत अब है। ये संचालित करने के लिए अपने स्वयं के वाहन बनाता है। इसलिए पिछले अनुभव का आपके वर्तमान चित्र पर कोई असर नहीं पड़ता है। इसलिए अपनी इच्छा को ऐसे चैनल के माध्यम से प्राप्त करने का प्रयास न करें जो उसके लिए स्वाभाविक न हो, भले ही वह आपको उचित लगे। आपकी भावना यह होनी चाहिए कि वह वस्तु या वह चेतना जिसकी आप इतनी अधिक इच्छा रखते हैं, वह सामान्य और स्वाभाविक है, आपका एक हिस्सा है, आपके विकास का एक रूप है। यदि आप ऐसा कर सकते हैं तो आपके हाथ में मौजूद तस्वीर या किसी अन्य की पूर्ति का आनंद लेने से रोकने की कोई शक्ति नहीं है। अध्याय पाँच, शुरुआत करने वालों से अभिव्यक्तियाँ। सैकड़ों व्यक्तियों ने महसूस किया है कि विजुअलाइजिंग उसके लिए अलादीन का चिराग है जिसके पास एक शक्तिशाली इच्छा है। जनरल फौज कहते हैं कि 1870 के फ्रैंको प्रूशियन युद्ध के दौरान उनके भावनाएँ इतनी आहत हुईं कि उन्होंने खुद को जर्मनों के खिलाफ एक फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व करते हुए विजुअलाइज किया। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपनी तस्वीर बनाई, अपना पाइप पिया और इंतजार किया। ये विजुअलाइजिंग का एक परिणाम है जिससे हम सभी परिचित हैं। एक प्रसिद्ध अभिनेत्री ने पिछले सर्दियों में एक प्रमुख संडे पेपर में एक लंबा लेख लिखा था, जिसमें उन्होंने बताया था कि कैसे उन्होंने अपनी आकृति को लगातार उस तरह से देखकर अत्यधिक शरीर की चर्बी और वजन को कम किया जैसा वे चाहती थीं।
न्यूयॉर्क में मेरे व्याख्यान के दौरान मुझे एक डॉक्टर की पत्नी से एक बहुत ही दिलचस्प पत्र मिला। उन्होंने इस आशा के साथ शुरुआत की कि मैं visualization पर अपने व्याख्यान कभी बंद नहीं करूंगा, जिससे मानवता इस अद्भुत तथ्य का एहसास कर सके कि उनके पास अपने भीतर मुक्ति की विधि है। अपना अनुभव बताते हुए उन्होंने कहा कि उनका जन्म न्यूयॉर्क के ईस्ट साइड के सबसे गरीब इलाके में हुआ था। प्रारंभिक बाल्यकाल से ही उन्होंने एक दिन एक चिकित्सक से शादी करने का सपना संजोया था। यह सपना धीरे धीरे एक स्थिर मानसिक चित्र बन गया। पहली नौकरी जो उन्होंने प्राप्त की, वह एक चिकित्सक के परिवार में एक नर्समेड की क्षमता में थी। इस जगह को छोड़कर उन्होंने एक अन्य डॉक्टर के परिवार में प्रवेश किया। उनके नियोक्ता की पत्नी की मृत्यु हो गई और समय के साथ डॉक्टर ने उनसे शादी कर ली, जो उनकी लंबे समय से चित्रित इच्छा का परिणाम था। इसके बाद उन्होंने और उनके पति दोनों ने दक्षिण में एक फल का फार्म का मालिक होने का विचार किया। उन्होंने इस विचार की एक मानसिक तस्वीर बनाई और इसके अंततः पूरा होने में अपना विश्वास रखा। जो पत्र उन्होंने मुझे भेजा, वह उनके दक्षिण के फल के फार्म से आया था। फार्म में रहते हुए ही डॉक्टर की पत्नी ने मुझे लिखा था। उनकी दूसरी मानसिक तस्वीर ने भौतिकता का प्रकाश देखा था। हर दिन मुझे इसी तरह के कई पत्र मिलते हैं। निम्नलिखित एक ऐसा मामला है जो पिछले मई में न्यूयॉर्क हेराल्ड में प्रकाशित हुआ था। अटलांटिक सिटी, पाँच मई वह एक बूढ़ी औरत थी और जब उसे आज पुलिस कोर्ट में न्यायाधीश क्लेरेंस गोल्डनबर्ग के सामने पेश किया गया तो वह इतनी कमजोर और थकी हुई थी कि वह मुश्किल से खड़ी हो पा रही थी। न्यायाधीश ने कोर्ट के कर्मचारी से पूछा कि उस पर क्या आरोप है। दूध की एक बोतल चोरी करने का, महामहिम, अधिकारी ने दोहराया। उसने आज सुबह तड़के एक डाउनटाउन कॉटेज के दरवाजे से इसे लिया था। तुमने ऐसा क्यों किया? न्यायाधीश गोल्डनबर्ग ने उससे पूछा। मैं भूखी थी, बूढ़ी औरत ने कहा। मेरे पास दुनिया में एक पैसा भी नहीं था और खाने के लिए कुछ पाने का कोई तरीका नहीं था, सिवाय इसे चुराने के। मुझे नहीं लगा कि किसी को बुरा लगेगा अगर मैंने दूध की एक बोतल ले ली। तुम्हारा नाम क्या है? न्यायाधीश ने पूछा। वीनबर्ग, बूढ़ी औरत ने कहा। एलिजाबेथ वीनबर्ग। न्यायाधीश गोल्डनबर्ग ने उससे उसके बारे में कुछ सवाल पूछे। फिर उसने कहा, ठीक है, अब आप बहुत अमीर नहीं हैं, लेकिन अब आप गरीब नहीं हैं। मैं महीनों से आपकी तलाश कर रहा था। मेरे पास एक रिश्तेदार की संपत्ति से आपके लिए पाँच सौ डॉलर हैं। मैं संपत्ति का निष्पादक हूँ। न्यायाधीश गोल्डनबर्ग ने महिला का जुर्माना अपनी जेब से भरा और फिर उसे अपने कार्यालय में ले जाकर उसकी विरासत उसे सौंप दी और एक पुलिसकर्मी को उसे एक ठहरने की जगह ढूंढने के लिए भेज दिया।
बाद में मुझे पता चला कि इस छोटी महिला ने पाँच सौ सौ डॉलर की इच्छा की थी और मानसिक रूप से उसकी तस्वीर बनाई थी, जबकि वह यह नहीं जानती थी कि यह उसके पास कैसे आ सकता है। लेकिन उसने अपने विजन को बनाए रखा और अपने विश्वास से इसे मजबूत किया। गुड हाउसकीपिंग के हालिया अंक में एडिंगटन ब्रूस द्वारा स्टिफनिंग योर मेंटल बैकबोन शीर्षक से एक लेख था। यह बहुत शिक्षाप्रद है और इसे पढ़ने से किसी को भी लाभ होगा। वह कहते हैं, प्रत्येक दिन कुछ क्षण अपनी कार्य के बारे में व्यापक, विस्तृत कल्पनाशील तरीके से सोचने की आदत बनाएं, जैसे कि यह आपके लिए एक महत्वपूर्ण आवश्यकता है और समाज के लिए एक उपयोगी सेवा है। महान रेलवे मोगल हंटिंगटन ने अपने तट से तट तक सड़क बनाने से पहले कहा था कि उन्होंने एक भी रेल बिछाने से पहले सैकड़ों यात्राएं की। कहा जाता है कि वह घंटों संयुक्त राज्य अमेरिका का नक्शा अपने सामने रखकर बैठते थे और मानसिक रूप से तट से तट तक यात्रा करते थे, ठीक वैसे ही जैसे हम अब उनकी पूरी हुई मानसिक तस्वीर के माध्यम से करते हैं। आपके ध्यान आकर्षित करने के लिए सैकड़ों समान मामलों का उल्लेख करना संभव होगा। आपके द्वारा इच्छित चीज की तस्वीर बनाने की सर्वोत्तम विधि सरल और आनंददायक दोनों है, यदि आप इसके पीछे के सिद्धांत को अच्छी तरह समझने के लिए विश्वास करें। सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण, सुनिश्चित करें कि आप वास्तव में क्या चाहते हैं। फिर अपनी इच्छा को इन पंक्तियों के साथ विशिष्ट बनाएं। अध्याय छह, अपनी मानसिक तस्वीर बनाने के लिए सुझाव। शायद आप यह महसूस करना चाहते हैं कि आपने किसी उद्देश्य के लिए जिया है। आप संतुष्ट और खुश रहना चाहते हैं और आपको लगता है कि अच्छे स्वास्थ्य और सफल व्यवसाय के साथ आप इस मानसिक स्थिति का आनंद ले सकते हैं। एक बार जब आपने यह निर्णय कर लिया कि यही वह है जो आप चाहते हैं, तो आप स्वयं को स्वस्थ चित्रित करना शुरू करें और अपने व्यवसाय को उतना ही सफल मानें जितना कि आप स्वाभाविक रूप से इसे बढ़ते हुए देख सकते हैं। अपनी स्पष्ट तस्वीर बनाने का सबसे अच्छा समय नाश्ते से पहले और रात में सोने से पहले का है। चूंकि स्वयं को पर्याप्त समय देना आवश्यक है, इसलिए यह आवश्यक हो सकता है कि आप अपनी सामान्य आदत से पहले उठें, एक कमरे में जाएं जहां आपको कोई परेशान न करे, विजुअलाइजिंग के नियम के व्यावहारिक कार्य पर कुछ क्षणों के लिए ध्यान करें और स्वयं से पूछें, मेरे आसपास की चीजें सबसे पहले अस्तित्व में कैसे आईं? मुझे अदृश्य आपूर्ति से अधिक तेजी से संपर्क स्थापित करने में इसे कैसे सहायक पाऊं? किसी ने महसूस किया कि फर्श पर बैठने के बजाय कुर्सी पर बैठना आरामदायक होगा। ध्यान की शुरुआत कुर्सी सहज होने की इच्छा थी। इसके साथ किसी प्रकार की कुर्सी की तस्वीर आ गई।
यही सिद्धांत टोपी और कपड़ों पर भी लागू होता है जो आप पहनते हैं। इस विचार को ध्यान से लें कि वस्तु के पीछे का सिद्धांत क्या है। इसे व्यक्तिगत अनुभव के रूप में स्थापित करें। इसे अपनी चेतना के लिए एक तथ्य बनाएं। यदि आप इसमें पूर्ण होंगे तो आप अपनी स्वयं की विचार शक्ति की सतह के नीचे गहरी चेतना में पाएंगे। फिर एक खिड़की खोलें, लगभग दस गहरी सांसें लें और इस समय के दौरान अपने चारों ओर प्रकाश की एक बड़ी काल्पनिक वृत्त बनाएं। जब आप श्वास लें, अपने आप को इस प्रकाश के वृत्त के केंद्र में रखते हुए, तो देखें कि बड़ी किरणें प्रकाश की वृत्त से आ रही हैं और आपके शरीर में सभी बिंदुओं पर प्रवेश कर रही हैं और आपके सौर जालक में केंद्रित हो रही हैं। इस केंद्रीय प्रकाश पर कुछ क्षण के लिए सांस को रोकें, सौर जालक, फिर धीरे धीरे सांस छोड़ें। जैसे ही आप यह करते हैं, मानसिक रूप से देखें कि काल्पनिक किरणें या स्प्रे शरीर के माध्यम से ऊपर जा रहे हैं और पैरों के माध्यम से नीचे और बाहर जा रहे हैं। मानसिक रूप से अपने पूरे शरीर को इस काल्पनिक प्रकाश से स्प्रे करें। जब आप श्वास व्यायाम समाप्त कर लें तो एक आरामदायक सीधी कुर्सी पर बैठें और मानसिक रूप से जानें कि केवल एक जीवन है, एक पदार्थ है और ब्रह्मांड का यह जीवन पदार्थ आपके में आत्म साक्षात्कार में आनंद ले रहा है। इस प्रकार के कुछ पुष्टि को दोहराएं जब तक कि आप उन शब्दों की सच्चाई और वास्तविकता को महसूस न करें जो आप पुष्टि कर रहे हैं। फिर अपनी तस्वीर शुरू करें, चाहे आपकी इच्छा चेतना की स्थिति के लिए हो या किसी वस्तु के लिए, बड़ी या छोटी, शुरुआत से शुरू करें। यदि आप एक घर चाहते हैं तो अपने आप को उस प्रकार के घर में देखें जैसा आप चाहते हैं। पूरे घर के माध्यम से जाएं, कमरों का सावधानीपूर्वक ध्यान रखें, खिड़कियां कहाँ स्थित हैं और अन्य विवरण जो आपकी अवधारणा की वास्तविकता को महसूस करने में मदद करते हैं। आप कुछ फर्नीचर बदल सकते हैं और कुछ आईनों में देख सकते हैं कि आप कितने स्वस्थ, धनवान और खुश दिखते हैं। अपनी तस्वीर को बार-बार तब तक देखें जब तक कि आप इसकी वास्तविकता को महसूस न करें। फिर इसे वैसे ही लिख लें जैसा आपने देखा है, इस भावना के साथ कि सबसे अच्छा वही है जो मेरा है। मेरा कोई सीमा नहीं है, क्योंकि मेरा मन दिव्य संचालन का केंद्र है और आपकी तस्वीर आपके भौतिक संसार में सच होने के लिए उतनी ही निश्चित है जितनी सूरज के चमकने की। अध्याय सात। याद रखने योग्य बातें। आपकी नई स्थिति के उत्पादन के लिए आपकी विचार शक्ति का उपयोग करने में। सुनिश्चित करें कि आप किन स्थितियों को उत्पन्न करना चाहते हैं। फिर सावधानी से तौलें कि आपकी इच्छा की प्राप्ति किन आगे के परिणामों को जन्म देगी।
अपने विचार को मानसिक चित्र पर रहने देने से आप रचनात्मक आत्मा को इस केंद्र पर केंद्रित कर रहे हैं, जहां इसकी सभी शक्तियां समान रूप से संतुलित होती हैं। विजुअलाइजिंग आपके उद्देश्य मन को एक संतुलन की स्थिति में लाती है, जो आपको आत्मा के प्रवाह को एक निश्चित रूप से मान्यता प्राप्त उद्देश्य की ओर निर्देशित करने में सक्षम बनाती है और आपके विचार को विपरीत दिशा में प्रवाह को शामिल करने से सावधानीपूर्वक मार्गदर्शन करती है। आपको हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि आप एक अद्भुत संभावित ऊर्जा से निपट रहे हैं जो अभी तक किसी विशेष सांचे में विभाजित नहीं है और आपके मन की क्रिया से आप इसे किसी भी विशेष सांचे में विभाजित कर सकते हैं जिसे आप चाहेंगे। आपकी तस्वीर आपको इस तथ्य पर अपना मन केंद्रित रखने में मदद करती है कि इस रचनात्मक ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है। इसके अलावा अपनी मानसिक तस्वीर से आप संवेदनशील रचनात्मक शक्ति को जिस दिशा में ले जाना चाहते हैं उस दिशा का निर्धारण कर रहे हैं और ऐसा करके आपकी तस्वीर की बाहरीकरण निश्चित है। याद रखें, जब आप ठीक से विजुअलाइज कर रहे हैं कि आपके विचार रूपों को बनाए रखने में आपके विचार पर कोई जोरदार प्रयास नहीं होता है। जोरदार प्रयास आपके उद्देश्य को विफल करता है और प्रतिकूल बल की चेतना का सुझाव देता है जिसे विरोध करना है, और यह आपकी तस्वीर के प्रतिकूल स्थितियां उत्पन्न करता है। अपनी तस्वीर को खुश मिजाज मनोदशा में रखते हुए आप उन सभी विचारों को बाहर कर देते हैं जो आपकी तस्वीर के आध्यात्मिक नाभिक को फैलाएंगे, क्योंकि कानून अपनी क्रिया में रचनात्मक है। आपकी चित्रित इच्छा की प्राप्ति निश्चित है। विजुअलाइजिंग में याद रखने वाली सातवीं और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप एक मानसिक चित्र इसलिए बना रहे हैं ताकि आप पहले से ही अविभाजित पदार्थ और ऊर्जा को एक निश्चित गुणवत्ता प्रदान कर सकें, न कि इसके प्रकट होने के विशिष्ट परिस्थितियों को व्यवस्थित करने के लिए। यह स्वयं रचनात्मक शक्ति का कार्य है। यह अपने स्वयं के अभिव्यक्ति के रूपों का निर्माण स्वाभाविक रूप से करेगी यदि आप इसे अनुमति देंगे, और इससे आपको बहुत सारी अनावश्यक चिंता से बचाया जाएगा। आप वास्तव में चाहते हैं कि किसी विशेष दिशा में विस्तार हो, चाहे वह स्वास्थ्य, धन या कुछ और हो, और जब तक आपको यह मिलता है, जैसा कि आपको निश्चित रूप से मिलेगा, यदि आप अपने चित्र पर आत्मविश्वास से कायम रहते हैं, तो इससे क्या फर्क पड़ता है कि यह आपको किसी ऐसे चैनल के माध्यम से मिलता है जिस पर आपने सोचा था कि आप भरोसा कर सकते हैं, या किसी अन्य चैनल के माध्यम से जिसकी उपस्थिति के बारे में आपको कोई जानकारी नहीं थी।
आप एक विशेष उद्देश्य के लिए एक विशेष प्रकार की ऊर्जा को केंद्रित कर रहे हैं। इसे ध्यान में रखें और विशिष्ट विवरणों को खुद का ख्याल रखने दें और कभी भी अपने इरादे का किसी से उल्लेख न करें। हमेशा याद रखें कि प्रकृति अपने स्पष्ट रूप से दिखाई देने वाली सतह से लेकर अपने सबसे गूढ़ गहराइयों तक आपके व्यक्तिगत उपयोग के लिए पूरी तरह से समर्पित एक विशाल प्रकाश और भलाई का भंडार है। महान संपूर्ण के साथ आपका सचेत एकत्व सफलता का रहस्य है और एक बार जब आप इसे समझ जाते हैं तो आप इसे अपनी इच्छा पर संपूर्ण या आंशिक रूप से आनंद ले सकते हैं, क्योंकि आपकी मान्यता से आपने इसे बनाया है और इसे बढ़ते हुए अपना बना सकते हैं। कभी भी न भूलें कि हर भौतिक वस्तु, चाहे वह आपके लिए हो या आपके खिलाफ, वह एक सतत विचार था इससे पहले कि वह एक वस्तु बन जाए। विचार के रूप में विचार न तो अच्छा है और न ही बुरा, यह रचनात्मक क्रिया है और हमेशा भौतिक रूप लेता है। इसलिए जिस पर आप विचार करते हैं वे चीजें बन जाती हैं जो आप पास रखते हैं या नहीं रखते हैं। अध्याय आठ। मैंने मानसिक विज्ञान का अध्ययन क्यों किया? मुझसे अक्सर मानसिक विज्ञान का अध्ययन करने के मेरे कारणों के बारे में पूछा गया है और मेरे खोज के परिणामों के बारे में, न केवल सिद्धांतों के ज्ञान में बल्कि मेरे अपने जीवन और अनुभव के विकास में उस ज्ञान के अनुप्रयोग में भी। ऐसे प्रश्न उचित हैं क्योंकि मनोवैज्ञानिक सच्चाइयों का संदेशवाहक और शिक्षक बनने का प्रयास करने वाला केवल तब प्रभावी और प्रेरक हो सकता है जब उसने उन्हें मानसिक अनुभव की प्रयोगशाला में परीक्षण किया हो। यह विशेष रूप से मेरे मामले में सच है क्योंकि वर्तमान समय के महानतम मानसिक विज्ञान के मास्टर थॉमस ट्रोवार्ड का एकमात्र व्यक्तिगत शिष्य, जिनकी शिक्षा व्यक्तिगत मन और जीवन देने वाले सार्वभौमिक रचनात्मक मन के बीच के संबंध पर आधारित है और जिस तरह से उस संबंध को व्यक्तिगत जीवन में विस्तार और पूर्ण अभिव्यक्ति प्राप्त करने के लिए बुलाया जा सकता है। मानसिक विज्ञान का अध्ययन करने की प्रारंभिक प्रेरणा एक भारी अकेलेपन की भावना थी। हर जीवन में कुछ ऐसे आध्यात्मिक अलगाव के अनुभव आते हैं जैसा कि उस समय मेरे जीवन में था। यह मानते हुए कि प्रत्येक दिन मुझे दोस्तों के बीच हंसी और खुशी से घिरा हुआ पाया, एक लगातार महसूस होता रहा कि मैं दुनिया में अकेला हूं। मैं लगभग तीन वर्षों से विधवा थी। देश देश घूमते हुए मन की शांति की खोज कर रही थी। मेरे जीवन की परिस्थितियां और परिवेश ऐसे थे कि मेरे दोस्त मुझे एक असामान्य रूप से भाग्यशाली युवा महिला के रूप में देखते थे। यद्यपि उन्होंने मान्यता दी कि मेरे पति के मरने पर मुझे एक बड़ी क्षति हुई थी, वे जानते थे कि उन्होंने मुझे अच्छी तरह से प्रदान किया था, कहीं भी जाने के लिए स्वतंत्र और कई दोस्त थे।
फिर भी यदि मेरे दोस्त मेरे सबसे गहरे भावनाओं में प्रवेश कर सकते थे तो वे एक गहरी शून्यता और अलगाव की भावना पाते। इस भावना ने एक बेचैनी की भावना को प्रेरित किया, जिसने मुझे बाहरी दुनिया में व्यर्थ खोज पर धकेल दिया, जो मैंने बाद में सीखा कि केवल भीतर से प्राप्त किया जा सकता था। मैंने क्रिश्चियन साइंस का अध्ययन किया, लेकिन इससे मुझे कोई सांत्वना नहीं मिली। हालाँकि मुझे वैज्ञानिकों के महान कार्य का पूरा एहसास था और यहाँ तक कि व्यक्तिगत रूप से मिसेज एडी से मिलने का सुख और विशेषाधिकार भी प्राप्त हुआ। लेकिन क्रिश्चियन साइंस की बुनियादी शिक्षाओं को स्वीकार करना और उसका व्यावहारिक अनुप्रयोग करना मेरे लिए असंभव था। जब मैं संतोष की खोज छोड़ने और एक बार फिर से मनोरंजन के जीवन को फिर से अपनाने के लिए तैयार हो रही थी, एक मित्र ने मुझे महान दूरदर्शी और शिक्षक अब्दुल बहा से मिलने के लिए आमंत्रित किया। इस अद्भुत व्यक्ति के साथ मेरी मुलाकात के बाद मेरी संतोष की खोज ने एक मोड़ लेना शुरू कर दिया। उन्होंने मुझे बताया कि मैं दुनिया भर में सत्य की खोज करूँगी और जब मुझे इसे मिल जाएगा तो इसे बोलूँगी। इस महान दूरदर्शी के कथन की पूर्ति तब असंभव लगती थी, लेकिन इससे एक मापदंड प्रोत्साहन मिला और कम से कम यह संकेत दिया कि मेरी पिछली खोज गलत दिशा में थी। मैंने एक कमजोर और टटोलते हुए तरीके से अपने भीतर संतोष खोजना शुरू किया, क्योंकि उन्होंने संकेत दिया था कि मुझे सत्य मिल जाएगा। यही बड़ी बात थी और हमारे साक्षात्कार की यही एकमात्र बात मुझे याद है। कुछ दिनों बाद एक नए विचारक प्रैक्टिशनर के कार्यालय में जाते समय मेरी नज़र उनकी मेज पर रखी एक किताब the Edinburgh lectures on mental science पर पड़ी। इसने मुझे यह देखकर दिलचस्पी दी कि ट्रोवार्ड पंजाब, भारत से सेवानिवृत्त डिविजनल जज थे। मैंने किताब खरीदी, यह सोचकर कि मैं इसे उसी शाम पढ़ लूँगी। कई लोगों ने ऐसा करने का प्रयास किया है, केवल यह पता लगाने के लिए, जैसा कि मैंने किया, कि पुस्तक को समझने के लिए अध्ययन करना पड़ता है, और सैकड़ों ने फैसला किया, ठीक उसी तरह जैसे मैंने किया, कि इसे अपनी पूरी तन्मयता देनी चाहिए। इस खजाने की किताब को खोजने के बाद मैं कुछ दिनों के लिए देश में चली गई और वहाँ रहते हुए जितना हो सकता था, उतना अध्ययन किया। यह अत्यंत कठिन प्रतीत हुआ और मैंने ट्रोवार्ड की एक और किताब खरीदने का फैसला किया, यह उम्मीद करते हुए कि इसका अध्ययन करने में इतनी कठिनाई न हो। पूछताछ करने पर मुझे बताया गया कि एक बात की पुस्तक, द डोरे लेक्चर्स, दो पुस्तकों में से सरल और बेहतर है।
जब मैंने इसे प्राप्त किया तो मुझे पता चला कि इसे भी अध्ययन करना होगा। मुझे into the spirit of it शीर्षक वाले डोरे के पहले अध्याय का एक साधारण सा अर्थ पाने में हफ्तों और महीनों का समय लगा। मेरा मतलब है कि मुझे महीनों लग गए इसे समझने के लिए। लेकिन इस बीच पृष्ठ 26 से एक पैराग्राफ ने मेरा ध्यान खींचा, जो अब तक मैंने पढ़ा हुआ सबसे महान बात प्रतीत हुआ। मैंने इसे याद कर लिया और अपनी पूरी आत्मा के साथ ट्रोवार्ड के शब्दों की आत्मा में प्रवेश करने का प्रयास किया। पैराग्राफ कहता है, मेरा मन एक दिव्य संचालन का केंद्र है। दिव्य संचालन हमेशा विस्तार और पूर्ण अभिव्यक्ति के लिए है और इसका मतलब है कि कुछ ऐसा उत्पादन करना जो पहले से गुजर चुका हो, कुछ पूरी तरह से नया, जो पिछले अनुभव में शामिल नहीं था, हालाँकि यह एक क्रमिक विकास के अनुक्रम द्वारा निकलता है। इसलिए क्योंकि दिव्य अपने अंतर्निहित प्रकृति को नहीं बदल सकता है, इसे मेरे साथ भी उसी प्रकार से संचालित करना चाहिए। इस प्रकार मेरे अपने विशेष विश्व में जिसका मैं केंद्र हूँ, यह नए स्थितियों का उत्पादन करने के लिए आगे बढ़ेगा, हमेशा किसी भी पहले से गुजर चुके किसी भी चीज से आगे। इसे याद करने के प्रयास में शब्द एक निश्चित उत्तेजना लेकर आए। हर बार पैराग्राफ को दोहराने पर मेरे लिए इसमें आत्मा में प्रवेश करना आसान हो गया। शब्दों ने बिल्कुल वही व्यक्त किया जो मैं खोज रही थी। मेरी एकमात्र इच्छा मानसिक शांति के लिए थी। यह विश्वास करना आरामदायक था कि मेरे अंदर दिव्य संचालन व्यापक अभिव्यक्ति के लिए विस्तार कर सकता है और अधिक से अधिक संतोष पैदा कर सकता है। वास्तव में एक मानसिक शांति और एक संतोष की डिग्री जो मैंने पहले कभी नहीं जानी थी। पैराग्राफ ने आगे मुझे यह महसूस करने के लिए गहरी रुचि दी कि मेरे जीवन में जीवन चिंगारी कुछ ऐसा ला सकती है जो पूरी तरह से नया हो। मैं अपने पिछले अनुभव को मिटाना नहीं चाहती थी, लेकिन ट्रोवार्ड ने कहा कि यह ठीक यही नहीं करेगा। दिव्य संचालन मेरे पिछले अनुभव को बाहर नहीं करेगा, बल्कि उनसे निकलता हुआ कुछ नया लाएगा जो मैंने पहले कभी अनुभव नहीं किया था। इन बयानों पर ध्यान करने से एक निश्चित आनंद की भावना मिली। कितना अद्भुत होगा यदि मैं इसे स्वीकार कर सकूँ और ईमानदारी से विश्वास कर सकूँ, बिना किसी संदेह के, कि ट्रोवार्ड का यह एक कथन सत्य है। निश्चित रूप से दिव्य अपनी अंतर्निहित प्रकृति को नहीं बदल सकता है और क्योंकि दिव्य जीवन मुझमें संचालित हो रहा है, मुझे दिव्य रूप से निवासित होना चाहिए और मुझमें दिव्य उसी प्रकार से संचालित होना चाहिए जैसे यह सार्वभौमिक विमान पर होता है। इसका मतलब था कि मेरे जीवन की पूरी दुनिया, परिस्थितियाँ, दोस्त और परिस्थितियाँ अंततः संतोष और आनंद की दुनिया बन जाएँगी, जिसके मैं केंद्र हूँ।
यह सब तब होगा जब मैं अपने मन को नियंत्रित करने में सक्षम हो जाऊंगी और इस प्रकार एक ठोस केंद्र प्रदान कर सकूंगी जिसके चारों ओर दिव्य ऊर्जाएं खेल सकें। निश्चित रूप से यह प्रयास करने योग्य था। यदि ट्रोवार्ड ने इस सत्य को पाया है तो मैं क्यों नहीं? इस विचार ने मुझे अपने कार्य में बनाए रखा। बाद में मैंने उस व्यक्ति के साथ अध्ययन करने का निश्चय किया जिसने इतने महान कथन को साकार किया और दुनिया को दिया। इसने मुझे मेरे निराशा की अवस्था से ऊपर उठाया। तत्काल कठिनाई वित्तीय संसाधनों की आवश्यकता थी। अध्याय नौ। मैंने खुद को कैसे बीस हजार डॉलर आकर्षित किए अनुभव की प्रयोगशाला में, जहां मेरे नव प्रकट दिव्य संचालन से संबंध का परीक्षण किया जाना था। पहली समस्या वित्तीय थी। मेरी आय एक निर्धारित थी, मेरे दैनिक आवश्यकताओं के लिए पर्याप्त, लेकिन यह इंग्लैंड जाने और ट्रोवार्ड के साथ अध्ययन करने के लिए पर्याप्त नहीं लगती थी। इसलिए इससे पहले कि यह पूछताछ करें कि क्या ट्रोवार्ड विद्यार्थियों को लेते हैं या क्या मैं योग्य होंगी यदि वे ऐसा करते हैं, मैंने याद किया हुआ पैराग्राफ का उपयोग करना शुरू किया। दैनिक वास्तव में लगभग घंटे के हिसाब से शब्द मेरे मन में थे। मेरा मन एक दिव्य संचालन का केंद्र है और दिव्य संचालन का मतलब है कि यह पहले से बेहतर कुछ विस्तार करना है। एडिनबर्ग लेक्चर्स से मैंने आकर्षण के कानून के बारे में कुछ पढ़ा था और कारण और स्थितियां अध्याय से मैंने visualization की एक अस्पष्ट अवधारणा को समझा था। इसलिए हर रात सोने से पहले मैंने वांछित बीस हजार डॉलर्स की एक मानसिक तस्वीर बनाई। बीस एक हजार डॉलर्स के बिल हर रात मेरे बेडरूम में गिने जाते थे और फिर इस तथ्य को मेरे मन में अधिक जोरदार रूप से प्रभाव डालने के विचार से कि ये बीस हजार डॉलर इंग्लैंड जाने और ट्रोवार्ड के साथ अध्ययन करने के उद्देश्य से थे, मैंने अपनी तस्वीर लिखी। खुद को अपने स्टीमर टिकट खरीदते हुए देखा, न्यूयॉर्क से लंदन तक जहाज के डेक पर चलते हुए देखा और अंततः खुद को ट्रोवार्ड का छात्र के रूप में स्वीकार किया देखा। यह प्रक्रिया हर सुबह और हर शाम दोहराई जाती थी, हमेशा ट्रोवार्ड के याद किए गए कथन को मेरे मन पर अधिक से अधिक प्रभाव डालते हुए। मेरा मन दिव्य क्रियाओं का केंद्र है। मैंने इस कथन को हमेशा अपने चेतना के पीछे के भाग में बनाए रखने का प्रयास किया, बिना इस बात का विचार किए कि पैसे कैसे प्राप्त हो सकते हैं। शायद इसका कारण यह था कि मैं बीस हजार डॉलर कहाँ से आएंगे, ये बिल्कुल नहीं सोच सकती थी। इसलिए मैंने अपने विचार को स्थिर रखा और आकर्षण की शक्ति को अपने तरीकों और साधनों को खोजने दिया।
एक दिन जब मैं सड़क पर चल रही थी, गहरी सांस लेने का व्यायाम करते हुए विचार आया, मेरा मन निश्चित रूप से दिव्य क्रियाओं का केंद्र है। अगर भगवान सब जगह मौजूद हैं तो भगवान मेरे मन में भी अवश्य होंगे। अगर मैं यह पैसा ट्रोवार्ड के साथ अध्ययन करने के लिए चाहती हूँ ताकि मैं जीवन का सत्य जान सकूँ, तो पैसे और सत्य दोनों मेरे होने चाहिए। हालाँकि मैं इनमें से किसी की भी भौतिक अभिव्यक्तियों को महसूस या देख नहीं सकती, फिर भी मैंने घोषणा की, यह मेरा होना चाहिए। जब ये विचार मेरे मन में चल रहे थे तो ऐसा लगा कि मेरे भीतर से एक विचार उठ रहा है, मैं ही सभी पदार्थ हूं। फिर मेरे दिमाग के एक अन्य चैनल से उत्तर आया, बिल्कुल सही, यही बात है। हर चीज की शुरुआत मन में ही होती है। मैं विचार ही एकमात्र और प्राथमिक पदार्थ होना चाहिए, और इसका मतलब पैसे के साथ साथ बाकी सब कुछ भी है। मेरे मन ने इस विचार को स्वीकार कर लिया और तुरंत ही मन और शरीर का सारा तनाव समाप्त हो गया। एक निश्चितता की भावना थी कि मैं जीवन की सारी शक्ति के साथ संपर्क में हूं। पैसे, शिक्षक या यहां तक कि अपनी स्वयं की पहचान का सारा विचार मेरे पूरे अस्तित्व में बाढ़ की तरह आई खुशी की लहर में गायब हो गया। मैं आगे और आगे चलती रही। इस खुशी की भावना में लगातार वृद्धि और विस्तार होता रहा, जब तक कि मेरे चारों ओर सब कुछ चमकदार प्रकाश से जगमगाने लगा। हर व्यक्ति जिससे मैं मिली वह भी मेरी तरह उज्जवल था। सभी व्यक्तित्व का सारा विचार गायब हो गया और इसके स्थान पर खुशी और संतोष की महान और लगभग अभिभूत कर देने वाली भावना आई। उस रात जब मैंने बीस हजार डॉलर की अपनी तस्वीर बनाई तो यह पूरी तरह से बदल गई थी। पहले के मौकों पर जब मैं अपनी मानसिक तस्वीर बनाती थी तो मुझे ऐसा लगता था कि मैं अपने भीतर कुछ जगा रही हूं। इस बार किसी भी प्रयास की कोई भावना नहीं थी। मैंने बस बीस हजार डॉलर गिन लिए। फिर सबसे अप्रत्याशित तरीके से एक स्रोत से, जिसके बारे में मुझे उस समय कोई जानकारी नहीं थी, ऐसा लगा कि एक संभावित रास्ता खुल गया है जिससे पैसा मुझे मिल सकता है। शुरुआत में उत्तेजित न होना बहुत कठिन था। ये सब इतना अद्भुत, इतना शानदार लग रहा था कि मैं आपूर्ति के संपर्क में हूं। लेकिन क्या ट्रोवार्ड ने अपने पाठकों को यह चेतावनी नहीं दी थी कि अनंत आपूर्ति के साथ एकता की पहली पहचान में अपने मन से सारी उत्तेजना निकाल दें और इस तथ्य को एक पूरी तरह से स्वाभाविक परिणाम के रूप में माने जो हमारी मांग के माध्यम से प्राप्त हुआ है? यह मेरे लिए सभी पदार्थों का मैं हूं। मैं विचार सभी रूपों की शुरुआत हूं, चाहे वह दृश्य हो या अदृश्य।
के विचार को बनाए रखने की तुलना में अधिक कठिन था। जैसे ही कोई परिस्थिति प्रकट हुई जिसने संकेत दिया कि बीस हजार डॉलर किस दिशा से आ सकते हैं, मैंने न केवल इस संकेतित दिशा को शांत रूप से पहले अंकुर के रूप में देखने के लिए एक सर्वोच्च प्रयास किया जिसे मैंने परम में बोया था, बल्कि उस दिशा का अनुसरण करके अपनी भूमिका निभाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। ऐसा करने से एक परिस्थिति स्वाभाविक रूप से दूसरी की ओर ले जाती दिखी, जब तक कि मेरी वांछित बीस हजार डॉलर की राशि प्राप्त नहीं हो गई। अपने मन को संतुलित और उत्तेजना से मुक्त रखना मेरी सबसे बड़ी कोशिश थी। मानसिक विज्ञान के मेरे अध्ययन का यह पहला ठोस फल, जैसा कि ट्रोवार्ड की पुस्तक में वर्णित है, उनके द्वारा वर्णित विधियों का सावधानीपूर्वक पालन करने से आया था। इस संबंध में इसलिए मैं पाठक को ट्रोवार्ड की पुस्तक द एडिनबर्ग लेक्चर्स को उद्धृत करके कोई बेहतर उपहार नहीं दे सकता, जिससे मेरे द्वारा अनुसरण किए गए कार्य की पूरी अवधारणा प्राप्त हो सकती है। कारण और परिस्थितियों पर अध्याय में वे कहते हैं, अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए हमें उस महान निरपेक्ष शक्ति के साथ हमारे संबंध को ठीक से समझना चाहिए जिसका हम उपयोग कर रहे हैं। यह बुद्धिमान है और हम बुद्धिमान हैं, और दोनों बुद्धिमानों को सहयोग करना चाहिए। हमें कानून के विपरीत नहीं जाना चाहिए, यह उम्मीद करते हुए कि यह हमारे लिए वह करेगा जो यह केवल हमारे माध्यम से कर सकता है, और इसलिए हमें अपनी बुद्धि का उपयोग इस ज्ञान के साथ करना चाहिए कि यह एक बड़ी बुद्धिमत्ता के उपकरण के रूप में कार्य कर रही है, और क्योंकि हमारे पास यह ज्ञान है, हम अंतिम परिणाम के बारे में सारी चिंता से मुक्त हो सकते हैं। वास्तविक अभ्यास में हमें पहले अपने उद्देश्य की आदर्श अवधारणा बनानी चाहिए, इसे सार्वभौमिक मन पर प्रभावित करने के निश्चित इरादे से। यह विचार है जो इस प्रकार के विचार को मात्र आकस्मिक कल्पनाओं के क्षेत्र से बाहर ले जाता है। और फिर यह पुष्टि करनी चाहिए कि कानून का हमारा ज्ञान एक समान परिणाम की शांत उम्मीद का पर्याप्त कारण है, और इसलिए सभी आवश्यक परिस्थितियां हमारे पास सही क्रम में आएंगी। फिर हम अपने दैनिक जीवन के मामलों की ओर इस शांत आश्वासन के साथ मुड़ सकते हैं कि प्रारंभिक स्थितियां या तो पहले से ही वहां हैं या जल्द ही दिखाई देंगी। यदि हम उन्हें तुरंत नहीं देखते हैं तो हमें इस ज्ञान के साथ संतुष्ट रहना चाहिए कि आध्यात्मिक प्रोटोटाइप पहले से ही अस्तित्व में है, और तब तक प्रतीक्षा करें जब तक कि कोई ऐसी परिस्थिति जो वांछित दिशा की ओर इशारा करती है प्रकट होने न लगे। यह एक बहुत ही छोटी परिस्थिति हो सकती है, लेकिन इसे विचार करने के लिए दिशा और नहीं आकार लेना चाहिए।
जैसे ही हम इसे देखते हैं, हमें इसे परम में बोए गए बीज का पहला अंकुर मानना चाहिए और शांति से और बिना उत्तेजना के जो भी परिस्थिति आवश्यक प्रतीत होती है उसे करना चाहिए और फिर बाद में हम देखेंगे कि यह करना बदले में उस दिशा में आगे की परिस्थिति की ओर ले जाएगा, जब तक कि हम अपने उद्देश्य की प्राप्ति तक चरण दर चरण नहीं पहुंच जाते। इस तरह से आपूर्ति के कानून के महान सिद्धांत की समझ हमें बार बार के अनुभवों के द्वारा चिंताजनक विचारों और श्रम साध्य परिश्रम के क्षेत्र से अधिक से अधिक पूरी तरह से बाहर निकाल देगी और हमें एक नई दुनिया में ले आएगी, जहां हमारे सभी शक्तियों, चाहे मानसिक हो या शारीरिक, का उपयोग केवल हमारे व्यक्तित्व की अपनी प्रकृति के आधार पर विस्तार होगा और इसलिए स्वास्थ्य और खुशी का एक सतत स्रोत। निश्चित रूप से व्यक्तिगत और सार्वभौमिक मन के बीच के संबंध को नियंत्रित करने वाले कानूनों के सावधानीपूर्वक अध्ययन के लिए एक पर्याप्त प्रेरणा। मेरे विचार में तब और अब यह उद्धरण अनंत आपूर्ति के संपर्क में आने के लिए आवश्यक दृष्टिकोण के विधि और तरीके का मुख्य और केंद्र बिंदु निर्धारित करता है। कम से कम यह, साथ ही पहले उद्धृत कथन, मेरा मन दिव्य क्रियाओं का केंद्र है, आदि, खुद को बीस हजार डॉलर आकर्षित करने के केवल स्पष्ट साधन थे। इन बयानों की आत्मा में प्रवेश करने और इस आवश्यक राशि को आकर्षित करने का मेरा निरंतर प्रयास लगभग छह सप्ताह का था, जिसके अंत में मेरे बैंक में आवश्यक बीस हजार डॉलर थे। इसे एक लंबी कहानी बनाई जा सकती है, सभी विवरण देने के साथ, लेकिन पहले से वर्णित तथ्य आपको मेरे मन की चुंबकीय स्थिति की एक स्पष्ट धारणा देंगे, जबकि बीस हजार डॉलर मुझे मिलने का रास्ता खोज रहे थे। अध्याय दस। मैं कैसे वर्तमान समय के महानतम मानसिक वैज्ञानिक की एकमात्र व्यक्तिगत छात्र बनी। जैसे ही ट्रोवार्ड के साथ अध्ययन करने का विचार मेरे मन में आया, मैंने एक मित्र से मेरे लिए उन्हें लिखने के लिए कहा, यह महसूस करते हुए कि शायद मेरे मित्र मेरी इच्छा को मुझसे बेहतर या अधिक प्रभावशाली शब्दों में व्यक्त कर सकते हैं। इस मित्र द्वारा लिखे गए सभी पत्रों का मुझे एक भी उत्तर नहीं मिला। यह इतना हतोत्साहित करने वाला था कि मैं ट्रोवार्ड की छात्र बनने की पूरी धारणा को पूरी तरह से छोड़ देती, यदि उस दिन सड़क पर मेरा अनुभव नहीं होता, जब मेरी पूरी दुनिया उज्जवल हो गई थी और मुझे वादा याद आया, जो कुछ भी तुम चाहोगे विश्वास करो कि तुमने प्राप्त किया है और तुम प्राप्त करोगे। इस अनुभव के साथ मेरी इंग्लैंड की यात्रा की व्यवस्था की गई, भले ही स्पष्ट रूप से मेरे पत्रों को नज़रअंदाज किया जा रहा था। हालांकि हमने फिर से लिखा और अंततः एक उत्तर मिला, बहुत शिष्टाचारपूर्ण लेकिन बहुत सकारात्मक। ट्रोवार्ड विद्यार्थियों को नहीं लेते थे, उनके पास एक छात्र को समर्पित करने का समय नहीं था।
इस निश्चित निर्णय के बावजूद मैंने हतोत्साहित होने से इनकार कर दिया, क्योंकि मुझे उस दिन का अनुभव याद था जब प्रकाश और विचार मेरे पास आया। मैं सभी पदार्थ हूँ। मैंने उस अनुभव को जब चाहा तब जीने की क्षमता पाई और इसके साथ हमेशा साहस और नए ऊर्जा का एक बाढ़ आया। हम लंदन की यात्रा पर गए और वहाँ से ट्रोवार्ड को एक तार भेजा, एक साक्षात्कार के लिए अनुरोध करते हुए। ट्रोवार्ड ने तुरंत उत्तर दिया और मिलने के लिए एक तारीख तय की। उस समय ट्रोवार्ड रुआन मैनर में रहते थे, जो दक्षिणी इंग्लैंड के एक छोटे से गाँव में था और रेलवे स्टेशन से लगभग 20 मील दूर था। हम इसे नक्शे पर नहीं ढूंढ सके और लंदन में कुक के टूरिंग एजेंसी ने बहुत मुश्किल से इस जगह को हमारे लिए ढूंढा। मेरे मन में ट्रोवार्ड से साक्षात्कार में क्या कहेंगे, इसके बारे में बहुत कम संदेह था। हमेशा यह भावना बनी रही कि सत्य मेरा है, साथ ही यह मेरी चेतना में बढ़ेगा और विस्तारित होगा, जब तक कि शांति और संतोष मेरे व्यक्तिगत जीवन की बाहरी और आंतरिक अभिव्यक्तियाँ न बन जाएँ। हम एक जबरदस्त बारिश के बीच ट्रोवार्ड के घर पहुँचे और हमें स्वयं ट्रोवार्ड ने गर्मजोशी से स्वागत किया। मुझे यह देखकर बहुत आश्चर्य हुआ कि वह एक अंग्रेज की तुलना में अधिक एक फ्रांसीसी की तरह थे। बाद में मुझे पता चला कि वह ह्यूगेनॉट नस्ल के वंशज थे, एक मध्यम कद के व्यक्ति, बड़ी नाक और चमकदार आँखों वाले, जो हँसी से भरी होती थीं। हमें परिवार के अन्य सदस्यों से मिलवाया गया और एक गर्म चाय दी गई। फिर हमें बैठक कक्ष में आमंत्रित किया गया, जहाँ ट्रोवार्ड ने मेरी प्रस्तावित पढ़ाई को छोड़कर हर चीज पर बहुत स्वतंत्रता से बात की। ऐसा लग रहा था कि उन्हें उस विषय पर लाना असंभव था। हालाँकि जब हम छोड़ने वाले थे तो मैंने सीधे पूछ लिया, क्या आप व्यक्तिगत विद्यार्थी लेने के अपने निर्णय पर पुनर्विचार नहीं करेंगे? मैं आपके साथ पढ़ाई करना चाहती हूँ। जिस पर उन्होंने बहुत ही उदासीन तरीके से उत्तर दिया कि वह व्यक्तिगत निर्देश के लिए आवश्यक समय देने में सक्षम नहीं महसूस करते, लेकिन वह मुझे दो या तीन पुस्तकों के नाम देने में खुशी होगी, जो न केवल दिलचस्प बल्कि शिक्षाप्रद होंगी। उन्होंने कहा कि वह बहुत खुश और प्रसन्न थे कि मैं अमेरिका से उनके साथ अध्ययन करने आई हूँ, और जब हम उनके घर से अपनी गाड़ी तक चल रहे थे तो उनकी उदासीनता कम हो गई। एक सहानुभूति की भावना उनके दिल में आई और उन्होंने कहा, आप पेरिस पहुँचने के बाद मुझे लिख सकती हैं और शायद अगर मुझे शरद ऋतु में समय मिला तो हम कुछ व्यवस्था कर सकते हैं, हालाँकि अभी यह संभव नहीं लगता। मैंने उनके बहुत ही कृपालु निमंत्रण का तुरंत पालन किया।
मेरे सभी पत्रों का तुरंत और शिष्टाचारपूर्ण उत्तर मिला, लेकिन मेरी प्रस्तावित पढ़ाई के बारे में कभी कोई उत्साहवर्धक शब्द नहीं मिला। अंततः लगभग दो महीने बाद एक पत्र आया जिसमें सवाल था, आपको क्या लगता है कि यह वचन 21वें अध्याय के रहस्योद्घाटन में क्या मतलब है? 16 और नगर चौकोर है और उसकी लंबाई चौड़ाई के बराबर है, और उसने नगर को नापने की छड़ी से नापा बारह हजार फरलांग। उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई बराबर है। स्वाभाविक रूप से मुझे पता था कि ट्रोवार्ड के साथ अध्ययन करने का मेरा मौका सही उत्तर देने पर निर्भर करता है। इस वचन की व्याख्या मेरे समझ से परे लग रही थी। स्वाभाविक रूप से उत्तर मेरे मन में आते थे, लेकिन मुझे अंतर्ज्ञान से पता था कि कोई भी सही नहीं है। मैंने अपने विद्वान मित्रों और परिचितों से इस प्रश्न को पूछना शुरू किया। वकील, डॉक्टर, पुजारी, नन और धर्मगुरु सभी को इस प्रश्न के साथ पत्र भेजे। उत्तर आना शुरू हो गए, लेकिन अंतर्ज्ञान ने मुझे बताया कि कोई भी सही नहीं है। इस बीच मैं स्वयं उत्तर खोजने की कोशिश कर रही थी, लेकिन कोई भी सही नहीं लग रहा था। मैंने इस वचन को याद कर लिया ताकि मैं उस पर ध्यान कर सकूं। मैंने पेरिस में उन पुस्तकों की खोज शुरू की जो ट्रोवार्ड ने मुझे सुझाई थीं, और दो या तीन दिन की खोज के बाद हम नदी सीन को पार करके ईल the sit के पुराने बुक स्टोर्स में गए। वे पुस्तकें छपाई से बाहर थीं और ये सबसे अच्छे स्थान थे जहां उन्हें पाया जा सकता था। अंततः हमें एक छोटी दुकान मिली जहां वे पुस्तकें थीं। ये व्यक्ति की आखिरी प्रतियां थीं, इसलिए कीमत अधिक थी। क्लर्क से विरोध करते हुए मेरी नज़र एक ज्योतिषी के काम पर पड़ी, जिसे मैंने हंसते हुए उठाया और पूछा, क्या आपको लगता है कि प्रोफेसर मेरा राशिफल पढ़ेंगे? क्लर्क ने इस सुझाव पर अचंभित होकर उत्तर दिया, नहीं मैडम, यह फ्रांस के महानतम ज्योतिषियों में से एक है, वह राशिफल नहीं पढ़ते। इस उत्तर के बावजूद मेरे अंदर इस व्यक्ति के पास जाने की एक दृढ़ प्रवृत्ति थी। जो मित्र मेरे साथ पुस्तकों की खोज में था, उसने मुझे जाने से रोकने की कोशिश की, लेकिन मैंने जोर दिया और वह मेरे साथ गई। जब हम उनके कार्यालय पहुंचे तो मुझे अपना राशिफल पढ़ने के लिए कहना कुछ अजीब लग रहा था। फिर भी पूछने के अलावा कुछ नहीं था। अनिच्छा से प्रोफेसर ने हमें अपने कागजों से भरे अध्ययन में आमंत्रित किया और अनिच्छा से और थोड़ी असहिष्णुता से हमें बैठने के लिए कहा। बहुत शिष्टाचारपूर्ण और ठंडे ढंग से उन्होंने मुझे बताया कि वह राशिफल नहीं पढ़ते। उनके पूरे आचरण ने स्पष्ट रूप से कहा कि वह चाहते थे कि हम चले जाएं।
मेरा मित्र खड़ा हो गया। मुझे आगे क्या करना है, ये समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि मुझे लगा कि मैं जाने के लिए तैयार नहीं हूँ। अंतर्ज्ञान ने मुझे बताया कि वहाँ मेरे लिए कुछ था, लेकिन क्या? मैं परिभाषित करने में असमर्थ थी, इसलिए मैंने एक पल रुक गई, जिससे मेरे मित्र को अप्रसन्नता हुई। तभी प्रोफेसर की एक बड़ी फारसी बिल्ली मेरी गोद में कूद गई। नीचे उतर जाओ जैक, प्रोफेसर चिल्लाए। इसका क्या मतलब है? उन्होंने खुद से पूछा। फिर पहले की तुलना में अधिक रुचि दिखाते हुए प्रोफेसर ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने कभी इस बिल्ली को किसी अजनबी के पास जाते नहीं देखा मैडम। मेरी बिल्ली आपके लिए सिफारिश कर रही है। अब मुझे भी आपके राशिफल में रुचि है और यदि आप मुझे डेटा देंगे तो मुझे खुशी होगी कि मैं इसे आपके लिए लिख दूँ। जब उन्होंने यह कहा तो मुझे बहुत खुशी हुई। उन्होंने कहा, मुझे नहीं लगता कि आप वास्तव में अपने राशिफल की परवाह करते हैं। उनके इस कथन की सच्चाई ने मुझे चौंका दिया, क्योंकि मुझे राशिफल की परवाह नहीं थी और मैं नहीं बता सकती थी कि मैं क्यों इसे करा रही हूँ। हालाँकि उन्होंने कहा, क्या मैं आपके डेटा को अगले रविवार की दोपहर को ले सकता हूँ? रविवार की दोपहर निर्धारित समय पर प्रोफेसर आए और मैं उन्हें अपने जन्म आदि के सभी डेटा वाला पर्चा दे रही थी। तभी मुझे ख्याल आया कि प्रोफेसर से 21वें अध्याय के 16वें वचन के बारे में पूछूँ। यह विचार तुरंत अमल में आया और मैंने पाया कि मैं इस व्यक्ति से पूछ रही हूँ कि वह इस वचन का क्या मतलब समझते हैं। बिना सोचे समझे उन्होंने तुरंत उत्तर दिया, इसका मतलब है शहर सत्य का प्रतीक है और सत्य अपरिवर्तनीय है। जिस भी पक्ष से आप इसे देखते हैं, ये बिल्कुल समान है। अंतर्ज्ञानपूर्वक और बिना किसी संदेह के मैंने इस उत्तर को सही माना और मेरी खुशी की कोई सीमा नहीं थी, क्योंकि मुझे यकीन था कि इस सही उत्तर के साथ ट्रोवार्ड मुझे अपने छात्र के रूप में स्वीकार करेंगे। जब महान ज्योतिषी जा रहे थे, मैंने उन्हें ट्रोवार्ड के साथ अध्ययन करने की अपनी इच्छा के बारे में बताया कि मैं न्यूयॉर्क शहर से इस उद्देश्य के लिए आई हूँ, जो कि व्यर्थ लगता था, जब तक कि मुझे यह उत्तर नहीं मिला। वह बहुत दिलचस्पी से पूछताछ करने लगे और जब उनसे पूछा कि क्या वह कृपया मुझे अपना बिल भेजेंगे, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे बताइए कि क्या महान ट्रोवार्ड आपको अपने छात्र के रूप में स्वीकार करते हैं? और शुभ संध्या कहकर चले गए। मैंने तुरंत ट्रोवार्ड को 21वें अध्याय के 16वें वचन के उत्तर के बारे में टेलीग्राम भेजा। ट्रोवार्ड से तुरंत उत्तर मिला, आपका उत्तर सही है। मैं लंदन में द ग्रेट पिरामिड पर एक पाठ्यक्रम की व्याख्यान श्रृंखला शुरू कर रहा हूँ। यदि आप इन्हें देखना चाहें तो मुझे खुशी होगी। और बाद में यदि आप अभी भी मेरे साथ अध्ययन करना चाहें तो मुझे लगता है कि इसे व्यवस्थित किया जा सकता है। इस उत्तर के प्राप्त होने पर पेरिस से लंदन जाने की तैयारी तुरंत की गई। मैंने सभी व्याख्यानों में भाग लिया और उनसे बहुत कुछ सीखा, जिसके बाद मेरे अध्ययन के लिए व्यवस्था की गई। कॉर्नवाल के लिए रवाना होने से दो दिन पहले मुझे ट्रोवार्ड से निम्नलिखित पत्र मिला, जो स्पष्ट रूप से मेरी पढ़ाई की दिशा को दर्शाता है। इकतीस Stanwick Road, West Kensington, England, 8 नवंबर 1912। प्रिय श्रीमती बेहरेंड, मुझे लगता है कि आपके साथ प्रस्तावित अध्ययन के संबंध में मुझे आपको कुछ पंक्तियां लिखनी चाहिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप किसी गलतफहमी में रहें और किसी निराशा का सामना करें। मैंने कई वर्षों तक इस विषय का अध्ययन किया है और अधिकांश प्रणालियों के प्रमुख विशेषताओं से सामान्य रूप से परिचित हूँ, जो दुर्भाग्य से वर्तमान समय में कई हलकों में ध्यान आकर्षित करते हैं, जैसे कि थियोसोफी, टैरो, काबला आदि। और मुझे इसमें कोई संकोच नहीं है यह कहने में कि मेरी सर्वोत्तम समझ के अनुसार सभी प्रकार के तथाकथित गुप्त अध्ययन वास्तविक जीवनदायी सत्य के विपरीत हैं और इसलिए आपको ऐसे विषयों पर कोई शिक्षण मिलने की उम्मीद नहीं करनी चाहिए। आजकल हम दीक्षा के बारे में बहुत कुछ सुनते हैं, लेकिन मुझ पर विश्वास करें, जितना अधिक आप तथाकथित दीक्षित बनने की कोशिश करेंगे, उतना ही आप जीवित जीवन से दूर होंगे। मैं कई वर्षों के सावधानी पूर्वक अध्ययन और विचार के बाद यह कहता हूँ कि बाइबल और उसका मसीह का रहस्योद्घाटन ही एकमात्र वास्तव में अध्ययन के लायक चीज है, और यह एक पर्याप्त बड़ा विषय है जिसमें हमारी बाहरी जीवन और दैनिक चिंताओं के साथ साथ हमारे जीवन के आंतरिक स्रोत और शरीर त्याग के बाद अदृश्य में जीवन के बारे में हमारे सामान्य रूप से जो कुछ भी हम सोच सकते हैं वह शामिल है। आपने मेरी शिक्षा में बहुत अधिक विश्वास व्यक्त किया है और यदि आपका विश्वास इतना है कि आप, जैसा कि आपने कहा है, खुद को पूरी तरह से मेरी मार्गदर्शन में रखना चाहते हैं, तो मैं इसे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी के रूप में स्वीकार कर सकता हूँ और आपको उन तथाकथित रहस्यों में देखने से इनकार करने के लिए कहना होगा जिन्हें मैं देखने से मना करूंगा। मैं अनुभव से बोल रहा हूँ, लेकिन परिणाम ये होगा कि मेरी शिक्षा का बहुत कुछ बहुत सरल लगेगा, शायद कुछ हद तक कठोर भी। और आप कहेंगे कि आपने इसमें से बहुत कुछ पहले सुना है। भगवान में विश्वास, प्रार्थना और पूजा, मसीह के माध्यम से पिता के पास पहुंचना, ये सभी एक निश्चित अर्थ में आपके लिए परिचित हैं। और मैं केवल यही उम्मीद कर सकता हूं कि शायद इन विषयों पर थोड़ी अधिक रोशनी डाल सकूं, ताकि वे आपके लिए केवल पारंपरिक शब्द न रहें, बल्कि वर्तमान जीवित तथ्य बन सकें।
मैं इतना स्पष्ट इसलिए हूं क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपको कोई निराशा हो, और मैं यह भी कहना चाहूंगा कि हमारा तथाकथित अध्ययन केवल ऐसे समय में मैत्रीपूर्ण बातचीत होगी जब हम उन्हें फिट कर सकते हैं, चाहे आप हमारे घर आएं या मैं आपके घर आऊं, जैसा उस समय सुविधाजनक हो। इसके अलावा मैं आपको कुछ किताबें उधार दूंगा जो सहायक होंगी, लेकिन वे बहुत कम हैं और किसी भी तरह से गुप्त नहीं हैं। ट्रोवार्ड के इस पत्र की प्रति मेरी राय में सबसे बड़ी चीज है जो मैं आपको दे सकता हूं। अध्याय ग्यारह। कैसे अपने शब्दों की शक्ति को क्रियान्वित करें। आपके प्रत्येक शब्द में शक्ति का बीज होता है जो फैलता है और आपके शब्द की दिशा में प्रकट होता है और अंततः भौतिक अभिव्यक्ति में विकसित होता है। उदाहरण के लिए, आप अपनी चेतना में आनंद स्थापित करना चाहते हैं। बस आनंद शब्द को गुप्त रूप से लगातार और जोर देकर दोहराएं। आनंद का बीज फैलना और प्रकट होना शुरू हो जाता है जब तक कि आपका पूरा अस्तित्व आनंद से भर नहीं जाता। यह कोई कल्पना नहीं है, बल्कि एक सत्य है। एक बार जब आप इस शक्ति का अनुभव करते हैं तो आप दैनिक यह प्रमाणित करेंगे कि ये तथ्य किसी सिद्धांत को फिट करने के लिए गढ़े नहीं गए हैं, बल्कि सिद्धांत को तथ्यों के सावधानीपूर्वक अवलोकन से बनाया गया है। हर कोई जानता है कि आनंद भीतर से आता है। दूसरा आपको आनंद का कारण दे सकता है, लेकिन कोई भी आपके लिए आनंदित नहीं हो सकता। आनंद एक चेतना की अवस्था है और जैसा कि ट्रोवार्ड कहते हैं, चेतना मानसिक है। मानसिक क्षमताएं हमेशा किसी ऐसी चीज के तहत काम करती हैं जो उन्हें उत्तेजित करती है, और यह उत्तेजना या तो बाहरी इंद्रियों के माध्यम से बाहर से आ सकती है या किसी ऐसी चीज की चेतना से भीतर से आ सकती है जो भौतिक स्तर पर समझ में नहीं आती। इस आंतरिक उत्तेजना के स्रोत की मान्यता आपको अपनी चेतना में किसी भी अवस्था को इच्छित करने में सक्षम बनाती है। एक बार जब कोई चीज आपको सामान्य लगने लगती है तो यह विकास और आकर्षण के नियम के माध्यम से निश्चित रूप से आपकी होती है, जैसे कि यह आपके लिए संख्याओं के उपयोग के बाद जोड़ का ज्ञान होता है। शब्द को दोहराने की यह विधि शब्द को उसके असीमित अर्थों में आपका बनाती है, क्योंकि शब्द विचारों का अवतार होते हैं और विचार रचनात्मक होते हैं, न तो अच्छे और न ही बुरे, बस रचनात्मक। यही कारण है कि विश्वास निर्माण करता है और भय नष्ट करता है। सिर्फ विश्वास करो और सभी चीजें आपके लिए संभव हैं। ये विश्वास है जो आपको प्रत्येक प्रतिकूल परिस्थिति या स्थिति पर अधिकार देता है। यह आपका विश्वास का शब्द है जो आपको मुक्त करता है। किसी विशेष चीज या कार्य में विश्वास नहीं, बल्कि हर तरह से अपने सर्वोत्तम आत्म में विश्वास। यह इस सतत रचनात्मक शक्ति की उपस्थिति के कारण है जो शब्द के हृदय में आपके स्वास्थ्य, आपकी मानसिक शांति और आपकी वित्तीय स्थिति को आपके सबसे सामान्य विचार की पुनरावृत्ति बनाती है।
इसे मानने और समझने की कोशिश करें और आप प्रत्येक प्रतिकूल परिस्थिति या स्थिति के स्वामी बन जाएंगे, शक्ति के एक राजकुमार। अध्याय बारह। अपने विश्वास को कैसे बढ़ाएं? लेकिन आप पूछते हैं, जब मेरे पास थोड़ा या कोई विश्वास नहीं है तो मैं विश्वास का शब्द कैसे बोल सकता हूं? हर जीवित चीज में किसी न किसी चीज या व्यक्ति में विश्वास होता है। यह सकारात्मक विश्वास विचार में सृजनात्मक ऊर्जा की गुणवत्ता है जो इसे जीवन शक्ति देती है, न कि इसका रूप। यहां तक कि तीव्र भय भी विश्वास से भरा होता है। आप चेचक से डरते हैं क्योंकि आपको इसे प्राप्त करना संभव लगता है। आप गरीबी और अकेलेपन से डरते हैं क्योंकि आपको यह संभव लगता है। यह आपके विचार की सामान्य प्रवृत्ति है जो आपके मन, आपके शरीर और आपके मामलों में फिर से प्रकट होती है, न कि किसी विशिष्ट रेखा या इच्छा पर आपका कभी कभार का विचार। यह विश्वास है जो समझता है कि हर सृजन की उत्पत्ति विचार शब्दों के गर्भ में होती है, जो आपको सभी चीजों पर आपके छोटे आत्म सहित प्रभुत्व देती है। और यह विश्वास की भावना इस बात का अवलोकन करके बढ़ती और तीव्र होती है कि ये क्या करती है। ये अवलोकन आपकी चेतना की अवस्था का अवलोकन है जब आपने किया, न कि जब आपने आशा की थी कि आप कर सकते हैं, लेकिन डरते थे कि ये बहुत अच्छा है। उस समय आप कैसा महसूस कर रहे थे जब आपको बस अपने आप को बेहतर मानसिक स्थिति में लाना था और किया, या आपको एक निश्चित चीज की आवश्यकता थी और आपको मिली? इन अनुभवों को बार बार मानसिक रूप से जिएं, जब तक कि आप वास्तव में उस आत्म से संपर्क में महसूस न करें जो जानता और करता है और आपके पास सबसे अच्छा है। अध्याय तेरह, विश्वास बढ़ाने का पुरस्कार। क्योंकि आपने अपने विश्वास को उन सार्वभौमिक सिद्धांतों में विस्तारित किया है जो विफलता को नहीं जानते। आपके सर्वोत्तम आत्म में, आपके भीतर जीवन के सिद्धांत, विश्वास ने आपको इस जागरूकता में ला दिया है कि आप ब्रह्मांड के शिकार नहीं हैं, बल्कि इसका हिस्सा हैं। परिणाम स्वरूप आपके भीतर वह है जो सार्वभौमिक कानून और शक्ति के सिद्धांत के साथ जागरूक संपर्क बना सकता है और आपको प्रकृति के सभी विशिष्ट कानूनों, चाहे दृश्यमान हो या अदृश्य, को आपकी विशिष्ट मांग या इच्छा को पूरा करने में सक्षम बनाता है। और इस प्रकार आप पाते हैं कि आप किसी भी स्थिति के स्वामी हैं, गुलाम नहीं। ट्रोवार्ड हमें बताते हैं कि यह प्रभुत्व ज्ञान द्वारा प्राप्त किया जाना है और एकमात्र ज्ञान जो इस उद्देश्य को उसकी असीम विशालता में प्रदान करेगा, वह सार्वभौमिक आत्मा में व्यक्तिगत तत्व का ज्ञान है और हमारे अपने व्यक्तित्व के प्रति इसकी पारस्परिकता।
दूसरे शब्दों में, आपके द्वारा सोचे गए शब्द आप जिस व्यक्तित्व को महसूस करते हैं, वे सभी लघु या विशेषीकृत ईश्वर या सार्वभौमिक आत्मा के पुनरुत्पादन हैं। आपके सभी शब्द विचार ईश्वर शब्द रूप थे, इससे पहले कि वे आपके थे। आपके द्वारा उपयोग किए गए शब्द वे उपकरण हैं, चैनल हैं, जिनके माध्यम से रचनात्मक ऊर्जा आकार लेती है। स्वाभाविक रूप से यह संवेदनशील रचनात्मक शक्ति केवल उस उपकरण के अनुसार पुनरुत्पादन कर सकती है जिसके माध्यम से यह गुजरती है। सभी निराशाएं और असफलताएं एक चीज सोचने और दूसरी चीज उत्पन्न करने के प्रयास का परिणाम है। यह उतना ही असंभव है जितना कि बिजली के पंखे का उपयोग प्रकाश उद्देश्यों के लिए करना या एक टेढ़ी पाइप में सीधे पानी का बहाव करना। पानी को उस पाइप के आकार को लेना होगा जिसके माध्यम से यह बहता है। इससे भी अधिक सच है कि यह संवेदनशील, अदृश्य, तरल पदार्थ आपकी सोच शब्द के आकार को बाहरी रूप से पुनरुत्पादित करना चाहिए जिसके माध्यम से यह गुजरता है। यह इसकी प्रकृति का नियम है, इसलिए यह तर्कसंगत रूप से अनुसरण करता है। मनुष्य जैसा सोचता है वैसा ही वह है। इसलिए जब आपका विचार या शब्द रूप सार्वभौमिक कानून के शाश्वत, निर्माणात्मक और आगे की गति के अनुरूप होता है, तो आपका मन वह दर्पण होता है जिसमें ब्रह्मांड की अनंत शक्ति और बुद्धि स्वयं को पुनरुत्पादित होते हुए देखती है और आपका व्यक्तिगत जीवन एक सामंजस्यपूर्ण जीवन बन जाता है। अध्याय चौदह। प्रकृति को आप पर प्रतिक्रिया देने के लिए कैसे बनाएं, यह लगातार ध्यान में रखा जाना चाहिए कि सभी प्रकृति और सभी स्थानों में एक बुद्धिमत्ता और शक्ति है जो हमेशा रचनात्मक है और अनंत रूप से संवेदनशील और उत्तरदायी है। इसकी प्रकृति की उत्तरदायित्व दोहरी है। यह रचनात्मक है और सुझाव के लिए उत्तरदायी है। एक बार जब मानव समझ इस अत्यंत महत्वपूर्ण तथ्य को समझ लेती है, तो यह जीवन के नियम की सरलता को समझती है। सभी आवश्यक है कि आप यह महसूस करें कि आपका मन दिव्य क्रियान्वयन का एक केंद्र है और इसलिए इसमें वह स्वयं को स्वीकार करने की शक्ति है और सभी जीवन को आपकी पुकार का उत्तर देने की अपेक्षा करें और आपको सुझाव मिलेंगे जो आपकी इच्छा की पूर्ति की ओर प्रवृत्त होंगे, न केवल आपके सहकर्मियों से बल्कि फूलों, घास, पेड़ों और चट्टानों से भी, जो आपको अपने हृदय की इच्छा को पूरा करने में सक्षम बनाएंगे, यदि आप इस भौतिक स्तर पर आत्मविश्वास के साथ उन पर कार्य करते हैं। कार्यों के बिना विश्वास मृत है, लेकिन कार्यों के साथ विश्वास आपको पूरी तरह से मुक्त कर देता है। अध्याय पंद्रह।
कार्यों के साथ विश्वास, इसने क्या प्राप्त किया है यह कहा जाता है कि टायसन, महान ऑस्ट्रेलियाई करोड़पति, को ऑस्ट्रेलिया के रेगिस्तान को गुलाब की तरह खिलाने का सुझाव एक साधारण छोटे ऑस्ट्रेलियाई वायलेट से मिला था, जब वह एक जंगल मजदूर के रूप में लगभग तीन शिलिंग प्रतिदिन के लिए काम कर रहा था। वह इन दोस्ताना छोटे वायलेट्स को जंगल में कुछ स्थानों पर उगते हुए पाता था और फूल में कुछ उसके मन में खुद के साथ मिल जाता था और वह रात में अपने बंक के किनारे पर बैठ जाता था और सोचता था कि फूल और वनस्पति जीवन को ऑस्ट्रेलिया के रेगिस्तान में खुद को प्रकट करने का अवसर कैसे दिया जा सकता है। कोई संदेह नहीं कि उसे एहसास हुआ कि रेगिस्तान भूमि में सिंचाई की खाइयों को रखने के लिए पर्याप्त पैसे बचाने में बहुत समय लगेगा, लेकिन उसके विचार और भावना सुनिश्चित थे कि यह किया जा सकता है और अगर इसे किया जा सकता है तो वह इसे कर सकता है। अगर उसके भीतर एक शक्ति थी जो विचार को पकड़ने में सक्षम थी, तो विचार में स्वयं के भीतर एक उत्तरदायी शक्ति होनी चाहिए जो खुद को व्यावहारिक भौतिक अभिव्यक्ति में ला सके। उसने सभी सवालों को दृढ़तापूर्वक एक तरफ रख दिया कि उसकी इच्छा को भौतिक अभिव्यक्ति में लाने में कौन से विशिष्ट तरीके और साधन नियोजित किए जाएंगे, और बस अपने विचार को बाड़ बनाने और उन जगहों पर फूलों और घास को देखने पर केंद्रित रखा जहां कोई नहीं था, क्योंकि प्रजनन रचनात्मक शक्ति की उत्तरदायित्व किसी भी मानसिक स्थिति तक सीमित नहीं है। उसकी सामान्य ध्यान और मानसिक चित्रण ने उसके विचारों को अनंत में घूमने के लिए स्वतंत्र कर दिया और अपने आप में समान प्रकृति के अन्य विचारों को आकर्षित किया। इसलिए यह आवश्यक नहीं था कि टायसन को अपनी तीन शिलिंग प्रतिदिन से पर्याप्त पैसे बचाने और भूमि को सिंचित करने के लिए अपनी इच्छाओं की पूर्ति तक प्रतीक्षा करनी पड़े, क्योंकि उसके विचार वित्तीय दुनिया में अन्य विचारों को पाया जो अपने आप के प्रति सहानुभूति में थे, और वित्त के द्वार जल्दी से खुले। सभी धर्मार्थ संस्थान जीवन की उत्तरदायित्व के सिद्धांत पर बनाए रखे गए हैं। अगर यह सच नहीं होता तो कोई भी परवाह नहीं करता कि कोई दूसरा जरूरतमंद है। मांग और आपूर्ति, कारण और प्रभाव का नियम कभी नहीं टूट सकता। विचार समान विचारों को आकर्षित करते हैं। कभी-कभी वे एक फूल, एक पुस्तक या अदृश्य से आते हैं। आप बैठे या चल रहे हैं, किसी विचार पर केंद्रित हैं जो पूरा नहीं है उसके साधनों के तरीके के रूप में, और देखिए एक और विचार आता है, कोई नहीं बता सकता कि कहाँ से, और आपके विचार के साथ मित्रवत आवास पाता है। एक विचार दूसरे को आकर्षित करता है और इसी तरह जब तक आपकी इच्छाएं भौतिक तथ्य नहीं बन जाती हैं, आपको अपने वित्तीय स्थिति में सुधार की आवश्यकता महसूस हो सकती है और आप सोच सकते हैं कि इस वृद्धि को कैसे लाया जाए। जब ऐसा लगता है कि अचानक भीतर से विचार आता है कि सब कुछ विचार से उत्पन्न होता है।
यहाँ तक कि पैसा भी, और आपके विचार अपनी दिशा बदल लेते हैं। आप बस इस कथन या पुष्टि पर टिके रहते हैं कि सबसे अच्छा और सब कुछ आपका है। चूंकि आप अपने अंतर्ज्ञान के उपकरण के माध्यम से अनंत से विचारों को प्राप्त करने में सक्षम हैं, आप उस विचार पर अपना मन स्थिर रखते हैं, यह पूरी तरह से जानते हुए कि यह बहुत ही विचार खुद को प्रतिक्रिया देगा। संदेह के विचार और चिंता की भावना को दबाने से आत्म आश्वासन विचार स्थापित होते हैं और मैं कर सकता हूं और मैं करूंगा विचारों को आकर्षित करते हैं, जो धीरे धीरे मन की इच्छा के भौतिक रूप में बदल जाते हैं। अपने इच्छाओं को भौतिक रूप में पुनः उत्पन्न करने के लिए सार्वभौमिक शक्ति के सचेत उपयोग में तीन तथ्यों को ध्यान में रखा जाना चाहिए। पहला, सभी जगह एक रचनात्मक शक्ति से भरी हुई है। दूसरा, यह रचनात्मक शक्ति सुझाव के प्रति संवेदनशील है। तीसरा, यह केवल अनुमानित तरीकों से काम कर सकती है। जैसा कि ट्रोवर्ड हमें बताते हैं, यह अंतिम बिंदु अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह निहित है कि सर्वव्यापी रचनात्मक शक्ति की क्रिया किसी भी तरह से मिसाल से सीमित नहीं है। यह सिद्धांत की आत्मा के सार के अनुसार काम करती है। दूसरे शब्दों में, यह सार्वभौमिक शक्ति आपके दिए गए शब्द से अपनी रचनात्मक दिशा लेती है। एक बार जब मनुष्य इस महान सत्य को समझ लेता है, तो यह उसकी सबसे महत्वपूर्ण चिंता बन जाती है कि इस संवेदनशील पुनरुत्पादक शक्ति को किस चरित्र के साथ निवेश किया जाता है। यह इस रचनात्मक जीवन सिद्धांत का अपरिवर्तनीय कानून है कि मनुष्य अपने दिल में जैसा सोचता है वैसा ही है। यदि आप इस सत्य को समझते हैं कि एकमात्र रचनात्मक शक्ति आपके लिए केवल वही हो सकती है जो आप उसे महसूस और सोचते हैं, तो यह आपकी मांगों को पूरा करने के लिए तैयार और सक्षम है। ट्रोवर्ड कहते हैं, यदि आप सोचते हैं कि आपका विचार शक्तिशाली है, तो आपका विचार शक्तिशाली है। मनुष्य अपने दिल में जैसा सोचता है वैसा ही है। जीवन का कानून है और रचनात्मक शक्ति इस कानून को बदल नहीं सकती है, जैसे कि एक साधारण दर्पण आपके सामने रखी वस्तु की छवि से अलग छवि नहीं दिखा सकता है। जैसे आप सोचते हैं वैसे ही आप होते हैं का मतलब जैसे आप लोगों को बताते हैं आप सोचते हैं, या जैसे आप दुनिया को विश्वास दिलाना चाहते हैं आप सोचते हैं नहीं है। इसका मतलब है आपके सबसे अंतरंग विचार, वह स्थान जहां कोई और नहीं बल्कि आप ही जानते हैं। कोई भी पिता को नहीं जान सकता सिवाय बेटे के, और कोई भी बेटे को नहीं जान सकता सिवाय पिता के। केवल जीवन की पुनरुत्पादक रचनात्मक आत्मा जानती है कि आप क्या सोचते हैं, जब तक कि आपके विचार शारीरिक तथ्यों में बदल नहीं जाते और आपके शरीर, आपके मस्तिष्क या आपके मामलों में प्रकट नहीं होते।
तब आपके संपर्क में आने वाले हर व्यक्ति जान सकते हैं, क्योंकि पिता जो गुप्त में सुनने वाली बुद्धिमान रचनात्मक ऊर्जा है, आपके सबसे गुप्त विचारों को सुनता है, आपको खुले तौर पर पुरस्कृत करता है, आपके विचारों को शारीरिक रूप में पुनः उत्पन्न करता है। जैसा आप सोचते हैं, आप जानते हैं, वैसा ही आप बनते हैं, को लगातार अपने मन की पृष्ठभूमि में रखा जाना चाहिए। यह बिना रुके देखना और प्रार्थना करना है, और जब आप शारीरिक रूप से प्रार्थना करने के लिए तैयार नहीं होते हैं तो प्रार्थना करते हैं। विज्ञान आधारित प्रार्थना। प्रार्थना या अनुरोध कैसे करें? यह सुझाव वैज्ञानिक सोच, सकारात्मक विचार, व्यावहारिक अनुप्रयोग के लिए सुझाव। ध्यान के माध्यम से सकारात्मक और उत्साही, हालांकि जोरदार नहीं, विचारों के माध्यम से इस अज्ञात अदृश्य जीवन पदार्थ को महसूस करने की कोशिश करें कि इसकी प्रकृति बुद्धिमान, प्लास्टिक और विषयक पदार्थ है। सुबह पाँच बजे इस प्रकार के ध्यान के लिए सबसे अच्छा समय है। यदि आप एक महीने तक हर रात जल्दी सोने जाएंगे तो सोने से पहले अपने विषयक मन पर यह पुष्टि दृढ़ता से अंकित करें, मेरा पिता सारी दुनिया का शासक है और वह अपनी निर्देशित शक्ति को मेरे माध्यम से व्यक्त कर रहा है, तो आप पाएंगे कि जीवन का पदार्थ आपके विचारों के सांचों में रूप लेता है। ऊपर दिए गए सुझाव को केवल इसलिए न मानें क्योंकि इसे आपको दिया गया है। इसे सावधानी पूर्वक सोचें जब तक कि आपका अपने अवचेतन मन पर समझ के साथ प्रभाव नहीं पड़ता। जैसा कि पहले सुझाया गया था, हर सुबह पाँच बजे उठें, एक शांत कमरे में सीधे पीछे वाली कुर्सी पर बैठे और पिछले शाम की पुष्टि का विचार करें, और आप महसूस करेंगे और कुछ हद तक यह अभ्यास में ला पाएंगे कि आपका मन वास्तव में वह केंद्र है जिसके माध्यम से सभी रचनात्मक ऊर्जा और शक्ति रूप ले रही है। वैज्ञानिक प्रार्थना का सिद्धांत अपने लिए या किसी अन्य के लिए किसी स्थिति, शारीरिक, मानसिक या वित्तीय परिवर्तन के लिए प्रार्थना में यह ध्यान रखें कि प्रार्थना के उत्तर के लिए मौलिक आवश्यकता वैज्ञानिक कथन की समझ है। मांगें, विश्वास करते हुए कि आपने पहले ही प्राप्त कर लिया है और आप प्राप्त करेंगे। यह सतह पर जितना कठिन दिखाई देता है उतना कठिन नहीं है। एक बार जब आप महसूस करते हैं कि सब कुछ मन में उत्पन्न होता है और जो आप बाहर से मांगते हैं वह पहले से ही आपके पास है। कोई भी भविष्य में एक विचार नहीं सोच सकता। किसी चीज के बारे में आपका विचार उसका मूल है, इसलिए उस चीज का विचार रूप जैसे ही आप उसे सोचते हैं पहले से ही आपका है। इस विचार अधिग्रहण की आपकी स्थिर मान्यता विचार को केंद्रित करने, संघनित करने, प्रक्षिप्त करने और शारीरिक रूप धारण करने का कारण बनती है।
सृजन के माध्यम से अमीर बनने के लिए धन के नए बलों की मान्यता या अवधारणा आपके दिल में लेने की सर्वोच्च आकांक्षा है, क्योंकि यह सभी महान उद्देश्यों की आगे बढ़ने को मानता और निहित करता है। अपने लिए या किसी अन्य के लिए प्रार्थना के बारे में याद रखने योग्य बातें। याद रखें कि जिसे आप उपचार या प्रार्थना कहते हैं, वह किसी भी अर्थ में सम्मोहन नहीं है। यह कभी भी आपका प्रयास नहीं होना चाहिए कि आप किसी अन्य के मन का अधिकार लें। याद रखें कि यह कभी भी आपका उद्देश्य नहीं होना चाहिए कि आप खुद को वह विश्वास दिलाएँ जो आप जानते हैं कि सच नहीं है। आप बस भगवान या प्रथम कारण में सोच रहे हैं, यह समझते हुए कि यदि कोई चीज बिल्कुल सच है तो एक तरीका है जिससे यह पूरे ब्रह्मांड में सच है। याद रखें कि विचार की शक्ति बिल्कुल वैज्ञानिक सिद्धांतों से काम करती है। ये सिद्धांत कथन की भाषा में व्यक्त होते हैं। जैसा एक व्यक्ति अपने दिल में सोचता है, वैसा ही वह है। इस कथन में एक दुनिया की बुद्धि समाहित है, लेकिन व्यक्ति की स्थिर मान्यता और स्वयं के व्यावहारिक उपयोग में लाने के लिए इस कथन के सावधानीपूर्वक आवेदन की आवश्यकता है। याद रखें कि हमारे दिल में जैसा हम सोचते हैं, वैसा होने में शामिल सिद्धांत जैसा आप बोते हैं, वैसा आप काटते हैं, कानून से स्पष्ट और प्रकट होते हैं। याद रखें कि आपके पास यह चुनने की स्वतंत्रता है कि आप क्या सोचेंगे, आप कौन सी विचार अधिग्रहण करेंगे और दावा करेंगे। यह आपके लिए भगवान का उपहार है। यह दिखाता है कैसे पहले कारण ने हर व्यक्ति को उस समय में जो वह चुनता है, अपने व्यक्तिगत वातावरण में लाने की शक्ति और क्षमता प्रदान की है। प्राप्ति के संदर्भ में कारण और प्रभाव। यदि आप एक अर्न बोते हैं तो आपको एक ओक मिलता है। यदि आप एक मकई का दाना बोते हैं तो आप एक डंठल और बहुत सारे मकई के दाने काटते हैं। आप हमेशा उसी चीज का प्रकटन प्राप्त करते हैं जिसे आप जानबूझकर या अनजाने में मान्यता देते हैं और दावा करते हैं, आदतन घोषित करते हैं और अपेक्षा करते हैं, या दूसरे शब्दों में जैसा आप बोते हैं। इसलिए बीज बोएं, मैं हूं, मुझे चाहिए, मैं कर सकता हूं, मैं करूंगा। समझें कि क्योंकि आप हैं इसलिए आपको चाहिए, कि क्योंकि आपको चाहिए आप कर सकते हैं, कि क्योंकि आप कर सकते हैं आप करते हैं। इस सत्य का प्रकटन, यहां तक कि थोड़ी सी डिग्री में, आपको यह अडिग समझ देता है कि प्रभुत्व आपका चार्टर अधिकार है। आप प्रथम कारण के उत्तराधिकारी हैं जो सभी शक्ति से संपन्न है। भगवान ने आपको सब कुछ दिया है, सब कुछ आपका है, और आपको बस इतना करना है कि अपना मानसिक हाथ बढ़ाएं और उसे लें। यह सूत्र आपकी अपनी प्रार्थना या पुष्टि को आपके लाभ के लिए या किसी अन्य के लिए रूप देने के लिए एक पैटर्न के रूप में काम कर सकता है।
यदि किसी अन्य के लिए है तो आप उस व्यक्ति का ईसाई नाम लेते हैं जिसे आप मदद करना चाहते हैं। फिर उनके व्यक्तित्व को पूरी तरह से अपनी चेतना से हटा दें। अपने विचार को इस तथ्य पर ध्यान केंद्रित करें कि आप में वह है जो रास्ता ढूंढता है, जो सत्य है और जीवन है। आप इस तथ्य की पुष्टि कर रहे हैं, यह मानते हुए कि चूंकि आप यह सोच रहे हैं, यह पहले से ही आपका है। अपने ध्यान के केंद्रीय विचार के प्रति अपने भावना को उठाने के बाद अपने चेतना की जांच करें कि क्या वहां कुछ है जो भगवान के विपरीत है। यदि कोई भय, चिंता, द्वेष, ईर्ष्या, घृणा या जलन की भावना है तो अपने ध्यान में वापस लौटें, ताकि भगवान के प्रेम और पवित्रता का दावा करते हुए अपने विचार को साफ करें। हमेशा याद रखें कि आप प्रेम की छवि और समानता में बने हैं। इस सफाई विचार को तब तक ध्यान में रखें जब तक आपको यह महसूस न हो जाए कि आपने पूरी तरह से अपने चेतना को सभी विचारों और भावनाओं से मुक्त कर लिया है, सिवाय प्रेम और मानवता के साथ एकता के। तब अगर निषेध आपको परेशान नहीं करते हैं तो अपनी वांछित प्रकटन के विपरीत सभी चीजों को अस्वीकार करें। यह पूरा होने के बाद अपने निषेध को लगभग सकारात्मक विचार के साथ ओवरले करें कि आप भगवान की छवि और समानता में बने हैं और आप पहले से ही अपनी इच्छा की पूर्ति के पहले इसके मूल आध्यात्मिक या विचार रूप में हैं। प्रार्थना का समापन। प्रार्थना विचार की एक विधि के रूप में कानून का एक जानबूझकर उपयोग है जो आपको आपकी पूर्ण स्वतंत्रता को किसी भी तरह से बाधित करने वाली सभी चीजों पर प्रभुत्व की शक्ति देता है। आपको जीवन दिया गया है ताकि आप इसका आनंद अधिक से अधिक पूरी तरह से ले सकें। इस सत्य की स्थिर मान्यता आपको यह घोषित करने की शक्ति देती है कि आप एक शक्ति के राजकुमार हैं। आप इस शक्ति को स्वीकारते हैं, स्वीकारते हैं और उपयोग करते हैं, क्योंकि आप एक राजा के बच्चे हैं और इसीलिए प्रभुत्व आपका जन्म सिद्ध अधिकार है। फिर जब आपको इस महान सत्य की रोशनी आपके चेतना में बाढ़ की तरह महसूस होती है, अपने आत्मा के बाढ़ के द्वारों को खोलें और दिल से प्रशंसा करें कि आपके पास यह समझ है कि रचयिता और उसकी रचना एक हैं, साथ ही कि रचयिता लगातार अपनी रचना के माध्यम से सृजन कर रहा है। प्रार्थना को इस खुशहाल आश्वासन के साथ बंद करें कि पूरी हुई प्रार्थना एक विनती का रूप नहीं है, बल्कि एक स्थिर आदतन पुष्टि है कि सभी सृजन के रचयिता विशेष रूप से आपके माध्यम से कार्य कर रहे हैं। इसलिए कार्य पूर्णतः किया जाना चाहिए। आपका मन दिव्य संचालन का केंद्र है।
अनुप्रयोग और अभ्यास के लिए संकेत। मानसिक विज्ञान के सिद्धांतों के अध्ययन और पढ़ाई के लिए हर पाँच मिनट में प्राप्त ज्ञान के उपयोग और अनुप्रयोग में पंद्रह मिनट बिताएँ। हर 24 घंटे में एक मिनट बिताएँ, यह सोचते हुए कि आपकी प्रार्थनाओं का उत्तर पाने के लिए कौन-कौन से विनिर्देशों का पालन करना चाहिए। प्रतिदिन दो अवधियों के लिए पंद्रह मिनट की अवधि के लिए वांछनीय विचार संपत्ति की स्थिर मान्यता का अभ्यास करें। न केवल प्रत्येक अवधि को यह देखने के लिए समय दें कि आप कितनी देर तक एक दी गई अवधारणा को अपने मानसिक दृष्टि के सामने रख सकते हैं, बल्कि मानसिक छवि का अनुभव करने की स्पष्टता का भी लिखित रिकॉर्ड रखें। याद रखें कि आपके मानसिक इंद्रियाँ आपके भौतिक इंद्रियों की तरह ही विविध और प्रशिक्षणीय हैं। प्रत्येक दिन दोपहर 12 बजे से 1 बजे के बीच पाँच मिनट बिताएँ नए धन स्रोतों की मानसिक खोज में। याद रखें कि दुनिया का सबसे बड़ा मानसिक वैज्ञानिक यीशु मसीह मनुष्य ने कहा कि सभी चीजें आपके लिए संभव हैं, साथ ही जो चीजें मैं करता हूँ आप कर सकते हैं। क्या उन्होंने सच कहा? यीशु ने दावा नहीं किया कि वह आपसे अधिक दिव्य हैं। उन्होंने पूरी मानव जाति को भगवान के बच्चे घोषित किया। जन्म से वह इस नियम का अपवाद नहीं थे। उनकी शक्ति उनके व्यक्तिगत प्रयास के माध्यम से विकसित हुई थी। उन्होंने कहा कि आप भी ऐसा कर सकते हैं यदि आप केवल अपने आप पर विश्वास करेंगे। एक महान विचार तब तक मूल्यहीन है जब तक वह शारीरिक क्रिया के साथ नहीं आता। भगवान विचार देता है, मनुष्य इसे भौतिक स्तर पर काम करता है। सभी जो वास्तव में सार्थक है वह संतोष है। आत्मादेश अकेले ही इसे उत्पन्न कर सकता है। आत्मा और शरीर एक हैं। मन की संतोष आत्मा की संतोष है और आत्मा की संतोष शरीर की संतोष है। यदि आप स्वास्थ्य चाहते हैं तो न केवल अपने शारीरिक होने के विचारों पर ध्यान दें, बल्कि सब कुछ और सभी के बारे में अपने विचारों पर भी ध्यान दें। अपनी इच्छा के साथ उन्हें अपनी इच्छा के अनुरूप रखें और बाहर से अपने विचारों के अनुसार कार्य करें, और आप जल्द ही महसूस करेंगे कि सभी शक्ति दोनों विचारों और परिस्थितियों पर आपको दी गई है। आप भगवान में विश्वास करते हैं। अपने आप पर विश्वास करें क्योंकि भगवान आपके माध्यम से काम करता है। पूर्ण प्रभुत्व आपका है जब आपके पास नकारात्मक विचारों और कार्यों की प्रवृत्ति को जीतने के लिए पर्याप्त आत्मनियंत्रण होता है। प्रतिदिन खुद से पूछें, मुझे यहाँ रखने वाली शक्ति का उद्देश्य क्या है?
मैं अपने में जीवन और स्वतंत्रता के उद्देश्य के साथ कैसे काम कर सकता हूँ? इन प्रश्नों को तय करने के बाद हर घंटे उन्हें पूरा करने का प्रयास करें। आप अपने आप में एक कानून हैं। यदि आपकी किसी चीज को अधिक करने की प्रवृत्ति है, खाना, पीना या अपने दुर्भाग्य के लिए परिस्थितियों को दोष देना, उस प्रवृत्ति को इस आंतरिक विश्वास के साथ जीतें कि सभी शक्ति आपकी है, बाहर से। कम खाएं, कम पिएं, परिस्थितियों को कम दोष दें। और सबसे अच्छा जो है वह धीरे धीरे उस जगह में बढ़ेगा जहां सबसे बुरा लगता था। हमेशा याद रखें कि सब कुछ आपका उपयोग करने के लिए है, जैसा आप चाहें। आप कर सकते हैं अगर आप चाहें। अगर आप चाहें तो आप करते हैं। भगवान पिता आपको अपने सभी आशीर्वादों से आशीर्वादित करते हैं। इसका अच्छा ईश्वरीय उपयोग करें। जब आप अपने मानसिक विज्ञान के अध्ययन और प्रदर्शनों में अपनी पढ़ाई शुरू करते समय आपकी अधिक सफलता का कारण यह है कि आपके भीतर की शक्ति की खोज की सरलता पर आपकी खुशी और उत्साह बाद में आपकी समझ के साथ डालने के लिए सक्षम नहीं रहा है। बढ़ती समझ के साथ बढ़ती खुशी और उत्साह डालें और परिणाम उसके अनुसार होंगे।